लेटेस्ट अपडेट्स के लिए अल्ट्रा चैनल्स को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें।
शारदा बहन, ऐसे मौसम में आज भी तुम यहाँ? सत्रह साल से मैं तुम्हें देख रहा हूं कि हर सुबह तुम यहाँ शिवजी को दूध चढ़ाने जरूर आती हो, चाहे सर्दी हो या गर्मी, आंधी हो या तूफान। आखिर कोई बात है बहन, तुम्हारी इस खामोश तपस्या में कोई कहानी जरूर है।
कहानी इनसे पूछिए जिन्होंने लिखी है।
लेकिन मैं तुम्हारी जुबानी सुनना चाहता हूं।
कहानी अभी तक अधूरी है पंडित जी, जब पूरी हो जाएगी मैं आपको जरूर बताऊंगी।
बारिश जोरों से शुरू हो गई है, तुम थोड़ी देर रुक जाओ बहन। अरे श्याम बेटा, खिड़कियां अंदर से बंद कर लो, पानी अंदर आ जाएगा।
शारदा बेटी देखो मौसी आई हैं, सब ठीक हो जाएगा।
पाए लागे दादाजी।
जीते रहो बेटा राम, आ बैठ।
दादाजी आज मेरा छोटा भैया आएगा ना?
हाँ बेटा राम, आज तुम्हारा छोटा भाई आएगा लखन।
बाबा सूरज चढ़ आया, प्रताप भैया नहीं आया अभी तक।
फिक्र तो मुझे भी बहुत लग रही है उसकी, परेशान होगा बेचारा।
लेकिन वकील साहब मैं लुट जाऊंगा, मैं बर्बाद हो जाऊंगा।
प्रताप सिंह, अदालत ने भानु और विशंबर को स्मगलिंग के जुर्म में चार साल की सजा तो दे दी है।
लेकिन वकील साहब उनका ये ढेर सा उठाया हुआ कर्जा कौन चुकाएगा?
अरे भाई, ये सारा कर्जा तुम्हें उठाना पड़ेगा।
मुझे? नहीं नहीं वकील साहब, मैंने कभी कर्जा नहीं लिया।
देखो प्रताप सिंह, कानूनी तौर पर अगर एक भागीदार जेल में चला जाए तो उसका सारा कर्जा दूसरे भागीदार को चुकाना पड़ता है, और फिर ये सारा कर्जा तुम्हारी कंपनी के नाम से लिया गया है।
लेकिन वकील साहब मैं कमीनों, क्या कसूर था हमारा? यही कि हमने तुम्हें चाचा के लड़के समझ में घर में शरण दी, धंधे में भागीदार बनाया। यही था मेरा कसूर, यही था कसूर। बोलो, हरामजादे, जुआ खेलते रहे, स्मगलिंग करते रहे, कंपनी के नाम पे कर्जा उठाते रहे। तुम्हें कुत्ते की मौत की सजा मिलनी चाहिए बिशंबर, कुत्ते की।
प्रताप सिंह, चुप हो जाओ, ऐसा ना हो कि कानून की जकड़ में तुम भी आ जाओ।
उन्होंने हमारे साथ विश्वासघात करके पाप किया है बेटा, इसलिए सजा भी तो वही भुगत रहे हैं।
सजा वो नहीं, हम भुगतेंगे बाबा। आपने उन्हें अपने कारोबार में भागीदार बनाकर बहुत बड़ा गुनाह किया है बाबा। कैसे उतरेगा सब कर्जा? कौन आएगा इस हवेली को गिरवी से छुड़वाने?
दादाजी दादाजी, मेरा लखन आ गया। वकील चाचा वकील चाचा, मेरा लखन आया है, लखन।
अच्छा,
शंभू काका शंभू काका, मेरा लखन आया है।
क्या?
मेरा भैया लखन भैया, मुझे बताओ। माँ देखो लखन भैया।
मेरे दो अनमोल रतन, एक है राम तो एक लखन।
आपने बिशंबर और भानु को उस घर में घुसने कैसे दिया? ये जानते हुए भी कि उनकी वजह से हमने कितनी बदनामी और संकट उठाए हैं।
जानता हूं बेटा, सभी जानता हूं, पर इतना तुम भी मत भूलो कि वो मेरे स्वर्गीय भाई की निशानी है। और अब तो वो जेल भुगत कर आए हैं, अब तो उन्हें सुधर ही जाना चाहिए।
वो इंसान नहीं, कुत्ते की दुम है।
अब जो भी कुछ हो, अब तो एक महीने के लिए तो मैंने उन्हें यहां ठहरने की इजाजत दे दी।
भाभी जी,
ये आप क्या कर रहे हैं?
अब तो बेबी आपके कहने पर ताऊ जी ने आपको घर पे रखा।
आपके एहसानों का कर्ज कैसे चुका पाऊंगा, मेरी कुछ समझ में नहीं आता।
क्या कर रहे हैं? आप लोग बड़े हैं, इस घर के भाई हैं। उठिए उठिए, आप ऊपर जाइए भाई साहब, भाभी और देबू आपका इंतजार कर रहे हैं।
देखो जी, चार साल इंतजार किया है मैंने आपका, अब और मेरे मैके वाले नहीं खिला सकते। हाँ
भाभी चिंता क्यों करती है, हमने यहाँ एक महीना और रहने का इंतजाम कर दिया है।
अरे वो तो ठीक है, पर उसके बाद?
उसके बाद ये हवेली <laughs> हमारी होगी।
अरे प्रताप मेरा बेटा है, मेरी कुल जायदाद जिसमें हवेली, खेत खलियान, गोदाम सबके मालिक प्रताप और उसके बेटे राम लखन ही होंगे। मगर मेरी इच्छा है कि मेरी एक सौ पाँच एकड़ भूमि में से पच्चीस एकड़ भूमि विशंबर और भानु को भी दे दी जाए।
दादाजी दादाजी खेलो ना।
हाँ हाँ खेलेंगे बेटा, अभी हाँ बेटे,
बाबा। मैंने आपकी पूरी ख्वाहिश वसीयत में लिखी, लीजिए साइन कीजिए।
हाँ। अरे बेटा, ये तो तुमने अंग्रेजी में लिख दी और अंग्रेजी मुझे आती कहाँ है?
दस्तखत तो किसी भाषा में हो सकती है बाबा, आपको यकीन नहीं है? लाई मैं पढ़ के सुना।
नहीं नहीं, इसकी कोई जरूरत नहीं, जो तुमने लिखा होगा ठीक ही लिखा होगा।
इतनी तो उम्मीद रखता हूँ बाबा कि आप मुझ पर पूरा विश्वास कर सकते हैं।
<laughs> कैसी बातें करते हो? अरे बेटा, तुम तो अपने शर्मा जी के बेटे हो और शर्मा जी केवल हमारे वकील ही नहीं थे बल्कि घर के सदस्य। अब तुम पर विश्वास नहीं करेंगे तो फिर किस पर करेंगे?
सदा वसन्तं हृदयारविन्दे।
बेटा प्रताप, ये मिठाई तो तुम भूल ही गए।
ये झूठ है, धोखा है, साजिश है। विशंबर, विशंबर, मैं तुम्हारी ये चाल कभी कामयाब नहीं होने दूंगा।
ये चाल नहीं है प्रताप भाई, ये आपकी पिताजी की लिखी हुई वसीयत है
और उस पर उनके दस्तखत।
क्या हुआ?
शारदा, शारदा, सुना तुमने? ये लोग बाबा की लिखी हुई वसीयत मुझे दिखा रहे हैं, जिसमें जिसमें सारा कारोबार, जायदाद, ये हवेली इन दोनों के नाम कर दी है और मुझे और तुम्हें वो नुक्कड़ वाला घर और पांच एकड़ जमीन।
शर्मा जी, आप ही कहिए, क्या ये सच है?
जी बहन जी, बाबा ने स्वयं मुझे बुलाकर यह सब कुछ लिखवाया था।
आपका मतलब ये है कि बाबा अपनी सगी संतान को सड़क पर छोड़ने का विचार रखते थे? अगर भगवान भी आकर मुझसे कहे तो भी मैं मानने के लिए तैयार नहीं हूँ।
प्रताप सिंह, जो वसीयत में लिखा है वो तुम्हें मानना होगा। वसीयत के मुताबिक तुम्हें यह हवेली छोड़नी होगी। तुम्हें यह हवेली छोड़नी होगी। यह हवेली छोड़नी होगी। यह हवेली छोड़नी होगी।
अजी सुनते हो, अगले हफ्ते देबू का जन्मदिन मनाना है।
ये देवू का जन्मदिन होगा और बड़ी धूमधाम से होगा।
आह, आह, आह। माँ, बहुत भूख लगी है।
<laughs> अंग्रेजी है। <laughs>
माँ, मैं वहां से भैया के लिए दूध लाऊं?
नहीं।
माँ, मैं दूध लेने जा रहा हूँ।
लखन,
माँ, पेट दुखता है।
ठहर, मैं भी आती हूँ। मैं अभी आई बेटा।
अरे ऐश करो।
भाभी, भाभी,
माँ देखो ये क्या है।
अरे ये सब गहने इस तरह से यहाँ।
माँ, ये हमारा है, मैं ले लूं?
नहीं बेटा, ये हमारा नहीं है, मैं इसे वहां रख देती हूँ।
हाय राम, तुम और मेरे कमरे में? हाँ, ये तो मेरे गहने हैं। अजी सुनते हो, ये तो दिन दिहाड़े चोरी कर रही है।
भाभी, भाभी सुनिए तो।
अरे चिल्ला क्यों रही हो, क्या हुआ?
अजी होना क्या है, मेरे गहने चोरी करके भाग रही थी, मैंने इसे पकड़ लिया।
नहीं भाभी, मैं तो इसे संभाल के रख रही थी।
हाँ हाँ, अब तो तुम यही कहोगी, पकड़ी जो गई हो।
आप झूठ बोलती हैं, आप झूठ बोलती हैं, मेरी माँ ने चोरी नहीं की है।
लो बोला चोरनी का बेटा।
भाभी,
एक मिनट, तुम इसको पकड़ के रखो, मैं अभी पुलिस को बुला कर लाता हूं।
भानु, आप लोग सब पागल तो नहीं हो गए? मैं और चोरी?
तुम्हारे जैसी हालत में औरत चोरी तो क्या वेश्या भी बन सकती है। तेरा सत्यानाश हो।
निकल यहां से, निकल, निकल यहां।
देखा तो निकल। मेरी बीवी के कमरे में जाकर उसके जेवर चुरा रही थी उल्टा। खबरदार जो तूने इस हवेली में कदम भी रखा तो, समझ गई ना चुड़ैल?
विशंबरनाथ, तेरी ये हिम्मत, हरामजादे, हवेली की बहू को धक्का दिया तूने। छोड़ दो मुझे, छोड़ दो हरामजादे कमीने। इधर आ, मर्द से पंजा लड़ा, तेरे टुकड़े टुकड़े कर दिए तो ठाकुर प्रताप सिंह मेरा नाम नहीं। छोड़ दो मुझे, छोड़ दो।
नहीं, ऐसा मत कीजिए, ऐसा मत कीजिए, आपको मेरी कसम, आपको मेरी कसम, आप घर चलिए। ये मेरी मेरी भूल थी, ये मेरी भूल थी जो मैं वहां चली गई थी। आप घर चलिए, राम बहुत बीमार है, आप घर चलिए। इस हवेली में खून खराब हो ये मैं कभी नहीं चाहूंगी। आप चलिए, आपको ना बच्चों की कसम, आपको राम लखन की कसम। आप
विशंबरनाथ, याद रखना, मैं बदला लूंगा, मैं जरूर बदला लूंगा। तुम लोग याद रखना, याद रखना।
Pratap Singh good man, Kesariya Vilayati very bad man. अंग्रेजी है, डकार जा चल।
साला हरामी केसरिया बिलायती, केसर की दारू बेचने वाला अंग्रेजी बेचने लगा है।
हाँ
भैया दो चार ट्रक खरीद लिए इसने।
बैड मैन, दारू चरस का माल लाने ले जाने में इतना किराया मिल जाता है कि छह महीने में ट्रक की कीमत निकल आती है।
भैया क्यों ना हम खेत खलियान बेचकर पच्चीस चालीस ट्रक खरीद ले।
हाँ,
नहीं, ये जायदाद प्रताप सिंह की है, तुम्हारी नहीं। भगवान मेरे गुनाहों को कभी माफ नहीं करेगा। मैं कल ही सबको बता दूंगा कि मैंने धोखे से गलत वसीयत बनाई थी। अंग्रेजी में लिखकर हिंदी में दस्तखत कराए थे बाबा से।
केसरिया
बैड ब्रदर,
ये तो फेल हो गया।
तो पास कर देते हैं इसे।
विशंबर, हरामजादे, मैं अभी पुलिस को लेके आता हूं, अभी।
केसरिया
Bad man.
ये तो फेल हो गया, पास हो गया। बैटमैन चलो।
इतना भी गुस्सा क्या जायदाद के लिए कि वकील को भी मार दे और खुद भी आत्महत्या कर ले।
आत्महत्या?
और नहीं तो क्या, आत्महत्या ही तो की है उसने। अरे हाँ, पागल जो हो गया था बेचारा।
पंडित जी, ये आप क्या कर रहे हैं?
बेटे, ये तुम्हारे बाबा की अस्थियां जमा कर रहा हूं।
किस लिए?
हिंदू धर्म में मनुष्य के मरने के बाद उसकी अस्थियां गंगा में बहाई जाती हैं ताकि उसकी आत्मा को संपूर्ण शांति मिल सके। बेटा,
बहन जी, ये प्रताप जी की अस्थियां लीजिए।
दीजिए।
और ये जो अस्थियां हैं वो राम लखन द्वारा ही गंगा जी में प्रवाहित हो सकती हैं।
मालूम है, चलो।
मैं अपने पति की अस्थियां गंगा में नहीं बहाऊंगी। मैं उन अस्थियों के कलश को जीवित ठाकुर प्रताप सिंह बनाकर अपने पास रखूंगी, एक राज बनाकर। तू जहां भी रहेगा मैं रोज आऊंगी, इंतजार करूंगी तेरे न्याय का। न्याय, न्याय, ये प्रतिज्ञा है मेरी।
भैया हम गांव छोड़ के कहाँ जा रहे हैं?
अपने पुराने मुंशी मामा है ना देवधर काका, उनके यहाँ।
वहां पर जाके चोरी नहीं करने का, समझे? चोर तेरा बाप।
लखन छोड़ उसको, छोड़ लखन, छोड़ उसको।
चल हट, चलो चोर कहता है। भैया छोड़ो मुझे, मैं उसको दिखाता हूँ।
शुक्र है कि बच्चों ने अपने पिता की भयंकर मौत को आंखों से नहीं देखा, नहीं तो न जाने ये बड़े होकर कौन से रास्ते पर जाते।
लेकिन प्रताप की मौत अचानक हुई कैसे?
ये मत पूछो मौत कैसे हुई, ये पूछो अब जीना कैसे है। राम लखन को राम लक्ष्मण कैसे बनाया जाए।
लखन मार खाएगा तू मुझसे, स्कूल चल।
मामा राम भैया मारते हैं।
माँ देखो ये स्कूल जाने से मना करता है।
क्यों?
अभी मैं कसरत करके आया ना तो मेरे को यहाँ पर बहुत दर्द होती है।
नहीं बेटा, स्कूल जाना चाहिए, मास्टर जी इंतजार कर रहे होंगे ना।
मास्टर जी को कुछ आता नहीं, वैसे ही करते रहते, प्यारे बच्चों प्यारे बच्चों।
इस बक्से को ताला क्यों लगाया है? क्या है इसमें?
कुछ नहीं, इसमें तुम्हारे पिताजी की निशानी और मेरा मंगलसूत्र है, कभी खोलना नहीं इसे।
अच्छा।
जाओ स्कूल जाओ।
जय हरण धरणी भार। ये लो जी एक किलो चीनी।
ये लो जी एक किलो चीनी,
जय हरण धरणी भार महिमा उदार अपार।
एक किलो से हल्की लगती है, एक किलो से हल्की लगती है।
अबे हड़के, तेरे हाथ इतने भारी हैं तो चीनी तो हल्की ही लागे ना, एक किलो ही है। यकीन नहीं आता तो ये देख एक किलो का बट्टा, और फिर भी यकीन नहीं आता तो इस पे सरकार की लगी मोहर देख लो, मार लो।
और अपने सर पे मार के देख ले।
अबे तू यहाँ क्या कर रहा है? चल भाग यहां से।
ये नीचे क्या लगा रखा है?
हाँ चुप कर।
मैं सबको बता दूं?
अरे क्या बता देगा, चल भाग यहां से यार, भाग ससुरी का, भाग यहां से।
मैं सबको बता दूंगा काका बेईमानी करते हैं।
लखन चल इधर।
काशीराम, ये छोकरा मारो कुंडली में घाटो ही घाटो है।
अरे शारदा बहन, दोपहर हो गई और तुम अभी यहीं?
तूफान आया था इसलिए रुक गई थी। कुछ बीती बातें याद कर रही थी।
अरे भूल जाओ बीती बातों को बहन, सारी जिंदगी भर की तपस्या सफल हुई कि नहीं हुई? हाँ कि ना?
हाँ, लगता है कुछ रास्ते तय हो गए।
पर एक बात कहूं मैं, तुमने राम को जिस रास्ते पे डाला है ना, उसमें बड़ा खतरा है। मन्ने तो चारों तरफ दुश्मन ही दुश्मन नजर आवे हैं उसके।
उन दुश्मनों के साथ मुकाबला करने के लिए तो भेजा है मैंने अपने राम को।
हर ट्रक और गाड़ी की चेकिंग होगी। किसकी हिम्मत है जो बीबी रोडवेज के ट्रकों को रोक सके?
रोकिए प्लीज, गाड़ी रोकिए।
गाड़ी की तलाशी लेनी है।
ये क्या बदतमीजी है?
पहचाना नहीं आपने हमारे जीजा जी को? शहर की बहुत बड़ी हस्ती है विशंबर सेठ
और भानु सेठ।
लेकिन आज चेकिंग का ऑर्डर है सर।
अरे पंद्रह साल से किसी पुलिस वाले की हिम्मत नहीं हुई कि हमारी कार या ट्रकों की तलाशी ले सके।
चार हजार ट्रक चलते हैं हमारे बीबी रोडवेज के नाम से संपूर्ण भारतवर्ष में,
ऑल इंडिया ओवर।
मैं जानता हूँ, लेकिन
ठीक है ठीक है। कमिश्नर कश्यप साहब कहाँ हैं?
हमारे दोस्त है कमिश्नर साहब,
क्लोज फ्रेंड, जिगरी दोस्त।
पांडे।
Yes sir.
इन्हें बता दीजिए कि पुलिस में ना कोई किसी का दोस्त होता है और ना ही रिश्तेदार।
अरे अरे बेटे राम।
राम
राम।
शर्मा, इन्हें गाड़ी से उतारिए और गाड़ी की पूरी तलाशी लीजिए।
और अगर हम बाहर ना आए तो?
तो हम वही करेंगे जो पुलिस करती है।
तो क्या करेंगे आप? हमें धक्के मारेंगे, हैं? नंगा करेंगे, चाटा मारेंगे? मैं क्या एक मिनट, एक मिनट।
भानु। अरे कश्यप साहब।
अरे विशंबर भाई क्या बात है?
अरे कश्यप साहब खूब आए, जरा समझाइए इन्हें।
<laughs> अरे भाई ले लेने दो इसको तलाशी, ये हमारा पुलिस ऑफिसर बड़ा जिद्दी है, अगर इसका बस चले तो मेरी तलाशी ले ले।
लेकिन कश्यप साहब हम शरीफ आदमी हैं।
टोटल शरीफ।
अरे भाई तो शरीफ आदमी को तलाशी देने में क्या शर्म? असल में यार इस बॉर्डर एरिया में केसरिया विलायती और सर जॉन की स्मगलिंग इतनी बढ़ गई है कि राम ने और हमने कसम खा ली कि इन दोनों सालों को तो इनकी नानी याद दिला दें। तो क्यों राम? हाँ?
वो कुत्ते का पिल्ला हमारे सामने गुर्राने लगा है।
देखिए सेठ जी, मैं आपका हमदर्द हूं, मेरी बात मानिए। तीन चार महीने के लिए आप अपना दो नंबर का धंधा सर जॉन जैसे आदमी के साथ बिल्कुल बंद कर दीजिए।
तो क्या हम अपने करोड़ों का नुकसान कर ले?
लेकिन सेठ जी, जेल जाने से तो बेहतर है।
कौन भेजेगा जेल हमें? वो पिद्दा?
लेकिन भाई साहब, वो राम अपनी पुरानी दुश्मनी निकालेगा ना।
निकालने दो, हम भी देख लेंगे। हाँ,
केसरिया विलायती का बॉस सर जॉन, अगर ये पकड़ा गया राम, समझो सब पकड़े गए।
भाई साहब, भाई साहब, भाई साहब,
अब आपको क्या हो गया?
क्या हुआ?
विविया।
विविया?
हाँ, सर जॉन की पार्टनर।
ओ, अरे अरे अरे, हेलो, हाँ sir John ji, good morning.
सर जॉन वाली।
मैं बिशंबर।
वीविया, मैं वीविया बोल रही हूँ। Good morning. Sir John ने पूछा है हमारा माल अभी तक मंजिल पर क्यों नहीं पहुंचा?
मैडम, हम बरसों से आपके साथ धंधा करते आ रहे हैं, पहले कभी ऐसे कोई देर हुई है? <laughs> इस बार जरा कुछ तकलीफ में आ गए थे।
तकलीफ को दूर कीजिए। सर जॉन को तो आप जानते ही हैं।
हाँ जी।
नुकसान करने वालों को सर जॉन अपना दुश्मन समझते हैं।
अरे माथुर, इस राम प्रताप का कुछ करो, वरना ये सर जॉन।
सर जॉन हमारा सर काट देगा भैया।
ऐसा नहीं सोचते जीजा जी।
और क्या सोचूं?
हाँ, मेरी बात मानिए, मेरा तरीका अपना लीजिए, सब ठीक हो जाएगा।
तो क्या करें जीजी, लड़ाई करें?
औरत के दिल से कैसे खेला जाता है ये भी नहीं सीखा आपने। शिवचरण भैया।
हाँ जी जी।
जरा इधर तो आओ।
उम्र के साथ साथ आदमी को अपनी गलती का एहसास तो होता ही है ना बहन जी। विशंबर, भानु और राम लखन में तो खून का रिश्ता है। इस रिश्ते में दुश्मनी लाख सही, पर अंत में प्यार में ही बदल जाती है। इसीलिए विशंबर भाई साहब और परम बहन जी ने बड़े हिचकते हिचकते आपको ये साड़ियों का तोहफा भेजा है। देखिए ना बहन जी, आज राम की कामयाबी पर उन्हें भी बेहद नाज है। आखिर चाचा है उसके।
यहाँ रख दीजिए। अब जाइए।
देखिए ना बहन जी, आपस में मिलने जुलने से ये गलत फहमियां दूर हो जाती हैं। और वैसे देबू भी अमेरिका से वापस आ रहा है। मैं जाऊं?
जाइए।
जय हिंद बहन जी।
उसने तो तुम्हारे भाई को चाय तक नहीं पूछी,
पानी तक नहीं पूछा।
साड़ियां तो रख ली उसने, अब देखना क्या असर पड़ता है।
क्या असर पड़ेगा?
भाई साहब, भाई साहब, भाई साहब,
रुक जाओ विशंबर, वहीं रुक जाओ।
मेरी एक बात आज ध्यान से सुन लो। मेरे पति ठाकुर प्रताप सिंह आज भी मेरे लिए एक जीवित आत्मा है। उनकी अस्थियों का कलश आज भी मेरे पास है। वो अस्थियां अभी तक गंगा में बहाई नहीं गई हैं। मेरे पति के खून के छींटे जो मेरी चुनरी में लगे थे, उसे अभी तक मिटाए नहीं मैंने।
तो तुम हमें धमकाने आई हो?
नहीं, समझाने, ये समझाने कि जिन रिश्तों का खून तुम कर चुके हो उसे अपने दौलत के सिक्कों से दोबारा जिंदा करने की कोशिश मत करना। एक विधवा के दिल में बरसों से जलती हुई आग पर तेल डालने की कोशिश मत करो। ram lakhan एक जख्मी औरत के दो हथियार हैं, उनसे दूर रहना बिशंबर, वरना तुम्हारा भी वही हाल होगा जो लंकापति रावण का हुआ था, क्योंकि इन हथियारों का नाम भी ram lakhan है।
नागिन अपने जहरीले दांत दिखाने लगी है भैया।
क्या बात है माँ, तो घंटों इस मंदिर में बैठी रहती है, क्यों? हुँ?
कोई बात नहीं, ऐसे ही मन हल्का हो जाता है।
इस बक्से में है क्या माँ, जो तू ना हमें हाथ लगाने देती है ना खोलती है? हुँ?
कहा ना, तेरे पिताजी की निशानी है, मेरा मंगलसूत्र है, मेरा सुहाग है।
तो इतना सोचती क्या है माँ?
मैं जो सोचती हूँ तूने कभी सोचा है?
किसके बारे में?
लखन के बारे में।
अरे लखन,
बेचारे को अभी तक नौकरी नहीं मिली।
सब ठीक हो जाएगा माँ।
आज शिवरात्रि है, मंदिर जाना था, पता नहीं कहाँ चला गया, सुबह से गायब है।
गया होगा अपने दोस्तों के यहाँ, कर रहा होगा वन टू का फोर, फोर टू का वन।
क्या मतलब?
अरे माँ, फोर टू का वन का मतलब होता है हेरा फेरी चार सौ बीसी।
क्यों ऐसा कहता है? देख लेना, एक दिन मेरा लखन राम बनकर दिखाएगा।
माँ मैं भी तो यही चाहता हूँ कि मेरा भाई मुझसे भी बड़ा बने, लेकिन
लेकिन क्या?
लेकिन माँ,
My name is Lakhan, my name is Lakhan, सजनों का सजन मेरा नाम है लखन। ए जी ओ जी लो जी सुनो जी, मैं हूँ मन मौजी, करता हूँ मैं जो वो तुम भी करो जी। वन टू का फोर, फोर टू का one, my name is Lakhan, my name is Lakhan, सजनों का सजन मेरा नाम है लखन। दुनिया चकोरी, दुनिया चकोरी है, पैसा है चंदा, पैसा है चंदा, सूली पे लटका हर एक बंदा, सबके गले में, सबके गले में माया का फंदा, माया का फंदा। सीखो ओ यारो इनसे ये धंधा, इनसे ये धंधा। ओ, ओ, दो बोल मीठे बस बोल के, हर माल बेचो कम तोल के रे बाबा कम तोल के, रे बाबा कम तोल के। तुम अपनी खाली जेबें भरो जी, करता हूँ मैं जो वो तुम भी करो जी। वन टू का फोर, फोर टू का one, my name is Lakhan, my name is Lakhan, सजनों का सजन मेरा नाम है लखन।
कैसे करूं तुमसे कोई वादा,
वादे हैं झूठे सच्चे हो तुम, जैसे भी हो बड़े अच्छे हो तुम, बड़े अच्छे हो तुम। कहते हो सबसे मैं हूँ मनमौजी, मनमौजी हो तो मौज करो जी।
वन टू का फोर, फोर टू का वन,
सजनों के सजन करो कोई जतन, करो कोई जतन, जल्दी हो मिलन।
खा पी रहा है, खा पी रहा है सारा जमाना, सारा जमाना, जो भूखा प्यासा है वो दीवाना, है वो दीवाना। अरे दौलत की झूठी चमक पे न जाना, मेहनत से रोटी रोजी कमाना, रोजी कमाना।
कहना बड़ों का तुम मान लो, अच्छा बुरा क्या है जान लो, क्या है जान लो।
अरे कहता हूँ मैं जो वो तुम सुनो जी, मैंने सुना नहीं फिर से कहो जी।
नहीं नंबर टू कोई, दोनों हो नंबर वन, मेरे ram lakhan जियो ram lakhan, मेरे ram lakhan जियो ram lakhan.
राम,
हाँ माँ,
गीता मिली थी,
क्या कह रही थी?
वो भी लखन के लिए नौकरी ढूंढ रही है।
तेरे लाडले को कभी नौकरी मिल ही नहीं सकती माँ।
क्यों?
जो नौजवान एक दिन में लखपति बनने का सपना देख रहा हो, उसे नौकरी में क्या दिलचस्पी होगी?
लखपति का बेटा था ना, इसलिए।
माँ, तेरा दिल उसकी हर हरकत पे छतरी की तरह है। माँ, तूने लखन को कुछ रुपए दिए थे?
मेरे पास रुपए कहाँ जो मैं दूं?
ओह, मर गया।
लखन, नो श्री वन टू का फोर। उठिए उठिए, सुबह हो चुकी है, चल।
हाँ, पाए लागू भैया।
अरे पाए लगने का मतलब ये होता है कि बड़ों की आज्ञाओं का पालन करना, उनके आदर्शों को मानना। बेटे,
अरे अभी सुबह सुबह ये रामायण मत शुरू कर देना भैया।
क्यों रामायण से नाराज हैं आप? हम्म
नाराज तो नहीं है, मगर आजकल जमाना रावणों का है, राम का नहीं।
हम्म अच्छा, जैसे?
हम्म अरे जैसे बिशंबर और भानु, साले कहां है वो और कहां है हम।
हम्म वक्त वक्त की बात है बिटवा।
<laughs> वक्त तो हमारा आएगा भैया, हमारा आएगा, जाएगा कहां। जानते लोग क्या कहते हैं, अगर मैं आपकी जगह पुलिस अफसर होता और ये सोने की खान जैसी पुलिस चौकी मेरे कब्जे में होती, तो बिशंबर और भानु जैसे सेठियों की तिजोरी की चाबी मेरे जेब में होती।
क्या? शाबाश।
अरे यार वो डी एस पी का बंगला देखा, वो शर्मा जी का बंगला देखा, क्या बंगला है यार, क्या बंगला है।
उनके लिए जो हथकड़ियां बन रही है वो भी देखी आपने? हम्म
अरे वो जब पहनेगा तो देखा जाएगा, साला बंगला तो बन गया ना, बंगला तो बन गया।
अच्छा अच्छा, तो बंगला बनाने की तैयारी में हैं आप? हाँ
हमारी तकदीर में कहां बंगला, हमारी तो साली नौकरी भी नहीं।
बिटवा, जब नौकरी नहीं है तो ये छह सौ रुपये कहाँ से आए? हम्म तुम्हारे पर्स में मिले हैं।
ये ये जो कल जो मैंने नाच गाना किया था ना, उसके चंदे के हैं।
हम्म अपने भाई की कसम खाकर बोलिए पैसे चंदे के हैं।
भैया मैंने आपसे कितनी बार कहा कि ये सर पर हाथ रखकर मुझे धर्म संकट में मत डालो। बात यह है कि ये पैसे चंदे के नहीं हैं,
तो फिर किससे लिए?
ये लिए नहीं दिए हैं जीवा ट्रांसपोर्ट वाले ने।
किसने? मां से कहूं?
बिल्कुल नहीं।
झापड़ मारूं?
मारो।
आखिरी बार समझ ले जीवा, अगर तूने मेरे भोले भाले लखन को खराब करने की कोशिश की तो मैं तेरी जिंदगी खराब कर दूंगा। ये ले तेरे छह सौ रुपए।
यानी अपने अमीर बनने का कोई चांस नहीं है।
बेटे, ना तो तू अमीर बनेगा ना ही तेरी राधा से शादी होगी।
अरे प्यार तो करती है ना बेचारी।
अरे लखन, तू यहाँ?
क्या हो रोशन, राधा से मिला? मेरी चूड़ियां दी?
नहीं दे सका यार, उसके बाप ने उसे कमरे में बंद करके अंदर से ताला लगा दिया। बहुत रो रही थी बेचारी। हाँ।
अरे शिवा, अपनी जादू की पिटारी देना।
क्या करेगा तू इससे?
क्या करूंगा? <laughs> My name is Lakhan.
Ram भगत तुम मन क्रम बानी। काशी राम वो आ गया।
कहाँ गया
भूत पकड़ मुनि ब्रज बर
सेठ जी? लखन के आते ही आपके मुड़ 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 मंत्र क्यों शुरू हो जाते हैं?
तुही महेश परम सुख मा।
चेहरा लाल, छाती नीली, हाथ पीले हो जाते हैं, बात क्या है?
काशीराम काम कर काम कर। अति लुत की बाई आई रह पकल बर ईव
काम है कहाँ सेठ जी, सवेरे से हाथ में पकड़े बैठा हूँ, कोई ग्राहक नहीं आया, सिर्फ लखन आया है।
राम राम काका जी, राम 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 राम।
रघुराई। ओ जद राम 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 राम। सुने राम गुण गूड़ा
सेठ जी की पूजा चल रही है,
पूजा? और इस वक्त?
अति
वो तुम्हारे आते ही इनकी पूजा शुरू हो जाती है।
काशीराम
जय जय राम।
राधा नहीं है, जाओ।
मैं राधा से मिलने नहीं आया हूं काका, मैं शाकाहारी अंडे खरीदने आया हूं तुमसे।
अंडे तन्ने मालूम है ना कि यहां अंडे मांस मछली की बात करना भी पाप है।
शाकाहारी अंडे ये कैसे होते हैं लखन भैया?
दिखाऊं?
दिखाओ।
ऐसे आ, पीछे पीछे रखो पीछे रखो। <laughs> तू राम के नाम पर और हिंदू समाज के नाम पर एक धब्बा है।
एक अंडा है।
काशीराम।
जय जय राम।
कल मुही तन्ने मैं कितनी बार बोला है कि खिड़की बंद रखा कर, खिड़की बंद रखनी तो जान से मार दूंगा। जब मैं नरम हूं तो बहुत नरम हूं, जब गर्म हूं तो आग भी कांपे है मुझसे आ जाते हैं ससुरे। राम भगत तुम मन क्रम बानी, चतुराई तुम्हारी मैं।
सेठ जी, सेठ जी, सेठ जी, कम हो गया। मैं आपसे बोल रहा था सेठ जी, सेठ जी, सेठ जी,
अरे ससुरी के सेठ जी सेठ जी की जगह अंडा अंडा नहीं बोल सकता था क्या?
आपने ही तो बोला था इसका नाम लेना भी पाप है।
अयो
क्या हुआ काका?
सेठ जी अंडों पर बैठे हैं।
अंडों पर बैठे? सेठ जी मुर्गी है क्या?
सेठ जी, अंडा भारी है ना कहीं?
काशीराम
जय जय राम। मेरा मतलब है कि उठिए, देखिए तो सही अंडों की दशा क्या है।
अरे दशा क्या, अंडा तो टूट गया होगा। चाहिए सेठ जी, धो के आइए, धोती अपनी, जाइए नहा लीजिए।
जाइए सेठ जी जाइए, कहीं बैठे बैठे अंडों में से मुर्गी के बच्चे निकल आए ना तो भीड़ लग जाएगी, लोग तरह तरह की बातें करने लगेंगे आपके बारे में।
आए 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 काशीराम, जरा देखना मेरे पीछे अंडा तो नहीं लगा हुआ।
अंडा तो नहीं है सेठ जी, पर पीले रंग का झंडा दिख रहा है।
तन्ने मेरा धर्म भ्रष्ट किया है, तन्ने ठीक नहीं किया, मैं तन्ने देख लूंगा देख लूंगा। बोल।
अरे देवधर काका, क्या हो गया?
अरे भैया कुछ नहीं हुआ, क्यों भीड़ लगा रहे हो? ऐसा तो होता है
अरे भाई, इंसान कभी कभी ज्यादा खा लेता है और फिर वो धोती में भी कर देता है।
और उसका पेट खराब हो जाता है। हाँ तो ये तमाशा लगाने की क्या जरूरत है, जाओ जाओ अपने घर जाओ।
जाइए जाइए सेठ जी, मैं दुकान संभाल लूंगा, आप इतने में ये संभालो।
अरे तुम लोग जाते क्यों नहीं? अरे सेठ जी अभी ऊपर जाएंगे, अपनी धोती धोएंगे, नई धोती पहनेंगे, ऐसा सब करते हैं, तुम करते हो हैं?
शाकाहारी अंडे।
क्या हो गया बापू, आते ही ठंडे पानी से नहाने लग गए? कम से कम पानी तो गर्म करने दिया होता।
हाल में गयो गर्म पानी, याद आ रही मन्ने नानी, धोती ला धोती ला। आए आए
ला रही हूँ बापू।
My name is Lakhan.
तुम ऐसे जाओ, नहीं तो बापू मुझे मारेंगे।
हम जाने के लिए नहीं, हम आने के लिए आए।
तुम यहाँ से जाओ लखन, नहीं तो बापू मुझे बहुत मारेंगे।
क्या तुम मुझसे प्यार नहीं करती?
लखन,
देखो मैं तुम्हारे लिए क्या लाया हूं,
चूड़ियां।
मैं पहनाता हूं, अच्छी है ना?
बहुत। लखन, तुम्हें मालूम है उस दिन मैं तुम्हें मिलने आई थी ना, तो मेरे बापू ने मुझे बहुत मारा। देखो।
तेरे बाप को तो मैं एक दिन उल्टा लटका दूंगा।
नहीं नहीं, ऐसा नहीं करना, नहीं तो तुम्हारी और मेरी शादी नहीं होने देंगे।
अरे कैसे नहीं होने देंगे, उसका बाप भी होने देगा।
तौलिया, अरे तौलिया तैयार रख, तौलिया तैयार रख, मारो तो धर्म भ्रष्ट हो गया रे, आग में
तेरे बापू को एक जादू दिखाऊं?
जादू?
चला गया।
देख अभी वो रो रहा है ना, एकदम हंसने लग जाएगा
हाँ, हंसने लग जाएंगे। कैसे?
ऐसे।
कौन है कौन है बे? लखन की तो मैं ऐसी तैसी कर दूंगा, ससुरी के को छोड़ूंगा नहीं, जेल भिजवा के छोड़ूंगा।
बापू हंसने लग गए।
बड़ा प्यारा बच्चा है तू, है? बचपन से शरारतों की तेरी आदत नहीं गई।
क्या जादू।
अच्छा ये बता, ये प्यारी प्यारी हरकतें तू कब छोड़ेगा?
जब तुम अपनी गंदी गंदी हरकतें करना छोड़ दोगे।
काशीराम, ये ये असली है कि नकली है?
पास जाके देख लो, काटेगा तो पता लग ही जाएगा।
चलो करके देख लेते हैं।
अरे काका, ये इच्छाधारी नाग है और आपसे कुछ पूछने की इच्छा रखता है।
क्या पूछना चाहते हैं नागराज जी?
ये पूछना चाहता है कि तुम कभी राधा को ताले में बंद रखोगे?
कभी नहीं।
उसे कभी पीटोगे?
कभी नहीं।
कभी लखन को राधा से मिलने से रोकोगे?
कभी कभी। आ, कभी नहीं, कभी नहीं।
लखन, लखन, माँ जी आई हैं।
जादू खत्म, जादू खत्म, जादू खत्म।
शारदा बहन, अब बताता हूं थारी मां को।
क्या? अगर तुमने कभी मेरी मां से शिकायत की तो हमारे पास एक दूसरा किस्म का भी जादू है जिससे हम इंसान से कबूतर बना देंगे तुम्हें। समझा देना इन्हें।
<laughs> मन्ने कबूतर बनाएगा, मन्ने कबूतर बनाएगा, मन्ने कबूतर बनाएगा।
सेठ जी पंगा मत लो, पंगा मत लो।
काशीराम
पंगा मत लो। आपको नहीं पता, लखन और उसके दोस्त बहुत सारी जादुई चीजें जानते हैं।
<laughs>
राम कसम, इन दोनों के दोनों ने आपको इंसान से मुर्गी बना दिया ना, तो फिर मन्ने आपकी दुकान में आपके दिए हुए अंडे बेचने पड़ेंगे।
काशीराम।
जय जय राम।
शर्म आनी चाहिए तुम्हें लखन, इतने बड़े हो गए हो और अभी तक बचपना नहीं गया।
ओ माँ, मैं तो यूं ही प्रेम भाव से मिलने गया था देवधर काका से।
हाँ मुझे मालूम है तुम्हारा प्रेम भाव, और किससे है प्रेम भाव ये भी मालूम है।
अगर आपको मालूम है तो राधा की लखन से शादी क्यों नहीं करा देती?
शादी? अरे पहले इसकी नौकरी लगी, राम की शादी हो जाए तब ना सोचो इसके बारे में।
तो राम भैया की शादी क्यों नहीं करती?
पर उससे कोई लड़की पसंद है तब ना।
अरे लड़की है माँ।
कौन सी?
अरे वही कमिश्नर साहब की बेटी मिस गीता कश्यप फ्रॉम बॉम्बे। उनकी और राम भैया की प्रेम कहानी एक साल से चल रही है, एक साल से।
चुप रह बेशर्म। राम किसी को चाहे और मुझे पता नहीं चले, ये कभी हो सकता है?
ऐसा हुआ है माँ, ऐसा हो रहा है।
क्या सबूत है तुम्हारे पास?
सबूत? सबूत ला देता हूँ।
ला दे।
इनाम?
जो चाहेगा मिल जाएगा।
फिर देवधर काका से मेरी और राधा की बात करोगी ना?
हाँ करूंगी, पहले सबूत ला के दे।
अभी लाता हूँ।
अरे अरे
अरे शिवा, माँ को घर छोड़ देना, अब मैं सबूत लेकर ही वापस आऊंगा माँ।
माँ जी ये कैसे करता है? वन टू का फोर
और फोर टू का वन।
हेलो राम साहब। हाँ हाँ सर, आपका फोन है।
किसका है?
किसी लड़की का है सर, आपके लिए।
हेलो
राम साहब, मैं शांताबाई बोल रही हूँ।
शांता भाई, हाँ क्या बात है?
गीता मैम साहब ने कहा कि आप फौरन घर आ जाएं, वो बाथरूम में गिर पड़ी है, उन्हें बहुत चोट आई है।
क्या? मैं भी आया।
हेलो, मैं शांताबाई बोल रही हूँ।
शांताबाई, मैं बोल रहा हूँ सेवानंद, राम साहब का असिस्टेंट। <laughs> कैसी हो? अच्छी हो? मैं भी बहुत अच्छा हूँ। गीता मैम साहब से कहना कि राम साहब ने कहा है क्या कि हो जाए तैयार, जाना है बाहर, वक्त कम, मंजिल है दूर, लेकिन जाना है जरूर।
अच्छा जी।
My name is Lakhan.
Shanta, O Shanta. I ma'am साहब, जरा ऑफिस में फोन करके पता करना कि राम साहब निकले या नहीं। पता नहीं क्या समझने लगे अपने आप को। सात दिन से जनाब का आता पता नहीं है, कहाँ है, क्या कर रहे हैं। और आज आज अचानक मेरी याद आ गई तो हवाई जहाज पर चढ़ के सेवानंद से फोन करवा दिया कि तैयार हो जाओ। खुद फोन नहीं कर सकते क्या?
मुझे तुमसे है कितने गिले, हाँ हाँ हाँ, तुम कितने दिन बाद मिले, क्यों क्यों क्यों, मुझे तुमसे है कितने गिले, तुम कितने दिन बाद मिले, बोलो इतने दिन क्या किया, क्या किया, क्या किया, क्या किया।
तेरा नाम लिया, ओ तुझे याद किया, ओ तेरा नाम लिया, तुझे याद किया, तुझे याद किया, तेरा नाम लिया।
मुझे तुमसे है कितने गिले, तुम कितने दिन बाद मिले, बोलो इतने दिन क्या किया।
तेरा नाम लिया, तुझे याद किया, तुझे याद किया, तेरा नाम लिया।
अपनी मम्मी से मेरी बात की
नहीं नहीं,
नहीं मेरे डैडी से मुलाकात की
नहीं नहीं,
नहीं हेरा फेरी मेरे साथ की
नो नेवर।
फिर और भला क्या की।
तेरा नाम लिया, ओ तुझे याद किया, ओ तेरा नाम लिया, तुझे याद किया, तेरा नाम लिया, तुझे याद किया।
पिक्चर के टिकट मंगवाए?
नहीं नहीं,
नहीं, कोई अच्छी खबर तुम लाए?
नहीं नहीं,
नहीं, किसी का मेरे तुम आए, क्या प्यार में तुमने किया?
तेरा नाम लिया, ओ तुझे याद किया, ओ तेरा नाम लिया, तुझे याद किया, तुझे याद किया, तेरा नाम लिया।
तूने मेरी कदर कुछ जानी, हाँ कभी दी कोई प्रेम निशानी, कोई बात कभी मेरी मानी, कैसा प्यार ये तुमने किया, क्या किया क्या किया क्या किया।
तेरा नाम लिया, ओ तुझे याद किया, ओ तेरा नाम लिया, तुझे याद किया, तुझे याद किया, तेरा नाम लिया।
कब बनूंगी मैं शहज़ादी?
अभी।
कब मिलेगी हमें आज़ादी?
अभी
कभी होगी हमारी शादी।
अभी यही चलो।
हाय राम।
अब दिल क्यों थाम लिया, क्यों थाम लिया।
राम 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 राम, तेरा नाम लिया, तुझे याद किया, तेरा नाम लिया, तुझे याद किया, तुझे याद किया, तेरा नाम लिया, तेरा नाम लिया, तुझे याद किया, तेरा नाम लिया, तुझे याद किया, तुझे याद किया, तेरा नाम लिया।
राम भैया की जय, गीता भाभी की।
Lakhan.
My name is Lakhan, my name is Lakhan, सजनों का सजन मेरा नाम है लखन। ए जी ओ जी लो जी सुनो जी, मैं हूँ मन मौजी, करता हूँ मैं जो वो तुम भी करो जी। वन टू का फोर, फोर टू का one, my name is Lakhan, my name is Lakhan, सजनों का सजन मेरा नाम है लखन।
Yeah, come on, yeah, yeah, I am the hero. Woo, India is beautiful.
Bishambar का बेटा देबू है। चलो।
Yeah, come on, let's go.
ओ देबू, अरे अरे बेटा देबू, ये अमेरिका नहीं है, हिंदुस्तान है। जरा घोड़ा धीरे चला कमबख्त। अरे धीरे।
माथुर साहब ना जाने वो कहाँ चला गया।
ना जाने दीदी ने क्या खा के पैदा किया है कमबख्त को।
Come on, horsey darling, slow, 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 slow.
India is great. समुंदर में मोती। देबू, ठाकुर बिशंबरनाथ का बेटा Debu from America. Hi. <laughs> Come on, my doll. <laughs> Oh, my, my, my little doll, my Indian doll, I love you.
Lakhan.
Lakhan कौन है?
तुम कौन? लखन प्रताप सिंह।
ओ, उसी चुड़ैल का बेटा जिसे डैडी ने धक्के मारकर बाहर निकाल दिया था। चोरी की थी ना उसने।
हरामज़ादा।
I see you bastard! मैं तुझे देख लूंगा bastard!
नहीं लखन, लखन!
अरे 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 अरे, हमारा छोरा पिटा जा रहा है, कोई बचाओ उसे।
हरामज़ादे,
अरे कोई बचाओ उसे।
हरामज़ादे ने पैदा किया तुझे, कुत्ते। ये ले। एक गले से, एक गले से तूने मेरी माँ को गाली दी, तूने मेरी माँ को गाली दी।
राम भैया, राम भैया देखो ना, लखन उसे मार रहा है, उसे रोको ना।
राधा,
हरामज़ादे, जिंदा नहीं छोड़ना तुझे, जिंदा नहीं छोड़ना। क्या हो गया तुझे? की औलाद। छोड़ो भैया,
ले जाओ, ले जाओ इस दुष्ट को, ले जाओ।
लखन, छोड़ो लखन, कुत्ते को छोड़ो भैया, छोड़ो भैया, छोड़ो मुझे, छोड़ो छोड़ो मुझे भैया, हरामज़ादे छोड़ो मुझे, मत मारो मुझे। उस कुत्ते को मारो, उसने माँ को गाली दी भैया, इस कुत्ते ने माँ को गाली दी। छोड़ो भैया, छोड़ो नहीं, इस कुत्ते ने माँ को गाली दी।
लखन,
ये विशंबर का बेटा,
रुक जाओ लखन,
इसने राधा को छुआ, इस हरामज़ादे।
नहीं, तुम ऐसा नहीं करोगे, तुम्हें मेरी कसम, तुम्हें राम भैया की कसम, प्लीज।
गुस्सा छोड़ बेटे, शांत हो जा, होश कर।
ये ठीक नहीं हुआ राम बाबू, पूरे शहर ने देखा है कि तुम्हारे लखन ने नन्ही से देवू की जान को मारा। ये ठीक नहीं है, ठीक नहीं हुआ ये।
मेरे चांद, आंखें खोल मेरे लाल। देबू बेटे, कमीनों ने न जाने किस जन्म का बदला लिया है हम लोगों से।
जान से मार डालो उस हरामजादे को।
या फिर पुलिस में रिपोर्ट लिखवाओ भैया।
नहीं भानु, ये पुलिस का मामला नहीं, ये खानदानी युद्ध है। बस उस देवधर पंसारी को बुलाओ यहां। <laughs> वाह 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 देवो, हमें तुम्हारी पसंद बहुत पसंद आई। <laughs> देवधर, हमारा बेटा तुम्हारी बेटी से शादी करना चाहता है।
ये तो हमारा सौभाग्य है कि कि मारी लड़की इतने बड़े घर में, पर क्या है कि लड़की अभी थोड़ी नाबालिग है जी।
नाबालिग है तो क्या हुआ, देबू एक साल और इंतजार कर लेगा। क्यों बेटा?
इसका तो मैं बरसों तक इंतजार करूंगा मां, टिल डेथ।
जो लड़की हमारी हो गई, शादी हम जब चाहें तब करेंगे।
हो गई जी, हो गई।
क्यों
जी? आप ही की आप ही की बहू बनेगी मेरी राधा।
<laughs> ए लड़की, ये लो लड्डू खाओ। देखो लड़की, अब तुम एक बड़े खानदान की बहू बनने वाली हो। उस लुच्चे लफंगे आवारा लखन की माशूका नहीं, समझ गई ना? लो खाओ खाओ, मुंह खोलो।
खा लो बेटी, प्यार से खिला रहे हैं।
खोलो मुंह, खाओ खाओ लड्डू, खाओ खाओ, शाबाश।
लखन, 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 लखन,
वो लोग मेरी जिंदगी में अंधेरा कर देना चाहते हैं मां।
मैं समझ गई, विशंबर और भानु ने देवधर को खरीदकर हमारी खुशियों पर एक पत्थर और मारा है।
मैं उनका घर जला दूंगा।
तो तुम भी वही करोगे जो उन्होंने किया था।
तो मैं क्या करूं?
चढ़ते सूरज बनो, डूबते नहीं। खुद को इतना बड़ा बनाओ कि तुम्हारे चमक देखकर उनकी आंखें नीची हो जाए।
ठीक है मां, लेकिन तब तक आप देवधर काका से बात तो करो।
लखन, गरीबी का शनि भले ही सत्रह साल तक तुम्हारी मां पर भारी रहा हो, लेकिन स्वाभिमान का टीका उसने कभी मिटने नहीं दिया। दूसरों के सामने हमें झुकना नहीं, झुकाना है।
अरे बड़ा आदमी बनने का मतलब है अमीर आदमी बनो, और अमीर बनने के सिर्फ दो ही तरीके हैं, या तो स्मगलर बनो या पुलिस ऑफिसर।
पुलिस अफसर मतलब?
मतलब साफ है, स्मगलर्स और बिशंबर जैसे सेठों का माल अपने जेब में कर लो, क्यों करो?
करेक्ट।
फिर
लेकिन पुलिस अफसर बनूं कैसे?
मैंने तुमसे कितनी बार कहा कि तुम नौकरी के लिए मेरे डैडी से क्यों नहीं मिलते?
लेकिन गीता जी मैं कैसे?
अरे बंदे, कुछ मिल कुछ मिला, कुछ कर दिखा, ऐसा करिश्मा कि देखने वाले देखते रह जाएं।
मतलब?
सिंपल, वन टू का फोर, फोर टू का वन।
हमने इस एरिया का चप्पा चप्पा छान मारा है, लेकिन कहीं भी केसरिया विलायती का पता नहीं चल रहा है। हम ढूंढने की पूरी पूरी कोशिश कर रहे हैं। Message over.
भैया आपने तो कुछ खाया नहीं आज। पानी।
हेलो सर, दिल्ली से खबर मिली है कि केसरिया विलायती हमारे इलाके में छिपा हुआ है सर।
राम, इस दफा हमने उसको ना पकड़ा तो हमारी नाक कट जाएगी।
Don't worry.
अरे हेलो लखन, कैसे बेटे?
अच्छा हूं अंकल।
Good luck. चलो।
भैया, क्या मैं पुलिस अफसर बन सकता हूँ?
हाँ? हाँ हाँ बन सकते हो, क्यों नहीं बन सकते, लेकिन देश की सेवा करने के लिए या पैसे कमाने के लिए?
दोनों के लिए भैया।
अच्छा,
मैं बन सकता हूँ ना?
हम्म। नो।
जी हाँ सर, हमारी पूरी कोशिश जारी है कि हम केसरिया विलायती को पकड़ लें।
केसरिया? केसरिया का पता तो एक ही आदमी बता सकता है।
कौन?
अरे वही अपना दोंदू नाई।
सरकार, मेरे अन्नदाता, घोड़े के तबेले में शेर बैठा है, शेर। पुलिस की तो बाप दादा को भी पता नहीं चल सकता।
एक निहत्थे डाकू पर वार नहीं करते शेरदिल इंसान। और कौन तो? महापुरुष, मैं सुल्ताना का पोता हूं, मेरे पीछे लगी है पुलिस। पुलिस?
सुल्ताना का पोता बैडमैन? बैडमैन नहीं, गुड मैन। यानी तुम पुलिस? अपनी प्राइवेट पुलिस। तुम? राम का भाई लखन। चलो police station. You good man.
क्या केसरिया विलायती पकड़ा गया? लखन ने? Are you sure?
वाह भाई लखन, तुमने तो कमाल कर दिया। जो काम हमारी सारी पुलिस फोर्स दस दिन में नहीं कर सकी, तुमने आठ घंटे में कर दिया है? शाबाश।
दरअसल बात यह है सर कि आपकी पुलिस फोर्स कुछ सुस्त होती जा रही है। अगर एक अफसर थोड़ा सा दिमाग, थोड़ी सी हिम्मत, थोड़ा सा जोखिम, ये सब मिलाकर आगे बढ़े तो ये मुजरिम क्या चीज है, है? अरे ये सब केसरी बिलायती वगैरह ऐसे मुजरिम हैं जो हम लोग रोज पकड़ते हैं। The point is you need confidence and not qualification. The country is running through a very bad law and order situation. The criminals are running, the police also running, and running, running, no catching, sir. This particular situation is very bad for the country. So the most important thing is not imagination, not concentration, but confidence. Am I wrong, sir?
No no, you are absolutely right. Lakhan, तुम्हारे दिमाग और तुम्हारी बहादुरी को देख के एक ख्याल आ रहा है, तुम हमारी पुलिस में क्यों नहीं भर्ती हो जाते?
<laughs> Sir, यही तो मेरा सपना था सर कि मैं पुलिस डिपार्टमेंट की सेवा करूं, देश की सेवा करूं। मगर मेरा भाई है ना सर राम, उसे तो मुझ पर विश्वास ही नहीं कि मैं कुछ कर सकता हूं। अगर मैं उससे कहूं कि मैं पुलिस अफसर बनना चाहता हूं तो वो कहेगा नो you can't. अरे भाई मेरे में भी कुछ बात है। After all my name is also Lakhan यार।
I have complete confidence in you. मुझे तुम पर बिल्कुल विश्वास है और आज ही मैं अपने स्पेशल ट्रेनिंग कोर्स के लिए तुम्हारा नाम रेकमेंड करता हूं। तुम घर जाओ और फौरन तैयार हो जाओ।
सर कहीं आप मजाक तो नहीं कर रहे?
ना।
तो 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 मैं मैं मां को जाकर बता दूं कि मैं पुलिस अफसर बन गया?
बन गया नहीं, बन जाओगे।
Thank you sir, thank you very much. अभी आपसे मेरे बारे में वही कहेंगे जो मैं आपसे कह चुका हूं। शिव संकट से बचा पालक भैया।
सर, सर मैं सब सुन चुका हूँ। आप जो ये तजुर्बा करने जा रहे हैं वो बिल्कुल ठीक नहीं है सर। सर लखन में बचपना बहुत है, वो पुलिस अफसर बनने का मतलब ही कुछ और समझता है सर। देखिए सर, वो मेरा भाई है, मैं उसे अच्छी तरह से जानता हूँ। अगर वो पुलिस अफसर बन गया तो सब गड़बड़ हो जाएगी सर।
<laughs> तुम बिल्कुल वही कह रहे हो जो कि लखन मुझे बता चुका है कि तुम ये कहोगे।
सर मगर लेकिन
<laughs> लेकिन वेकिन कुछ नहीं राम, लखन तुम्हारा लाडला भाई है और हर लाडला बच्चा नजर आता है, मगर मेरी नजर से देखो हीरा कहाँ है, मैं ढूंढ लेता हूँ। भाई तुम्हें भी तो मैंने ही ढूंढा था।
पर सर वो सब।
My name is Lakhan, my name is Lakhan, सजनों का सजन मेरा नाम है लखन।
देख देख, तू रोएगी तो मैं भी रो दूंगा मां। अरे अरे मैं तो सिर्फ छह महीने की ट्रेनिंग के लिए जा रहा हूं और आप लोग तो मुझे ऐसे देख रहे हैं जैसे मैं किसी युद्ध पर जा रहा हूं और वापस लौट कर ही नहीं आऊंगा। अरे भैया आप भी बताइए, ये सब रो क्यों रहे हैं?
कोई रो नहीं रहा है बेटे, सबको फिक्र लगी है कि तू फेल होकर ना आए।
फेल? भैया जहां राम का आशीर्वाद हो वहां लखन फेल ही नहीं हो सकता, और आपका आशीर्वाद मेरे साथ है।
लखन, भगवान करे जब तू वापस आए तो तेरे सर पे ये टोपी नहीं, पुलिस अफसर की टोपी हो, और तू हिंदुस्तान का सबसे बड़ा पुलिस अफसर बने, मुझसे भी बड़ा।
देखा मां,
अरे जल्दी करो भाई, गाड़ी छूट जाएगी।
गाड़ी का वक्त हो गया, चलता हूं मैं।
अरे यार अभी राधा को भी मिलने जाना है।
तुम जा रहे हो लखन, मेरा क्या होगा? वो दुष्ट लोग मुझे ले जाएंगे लखन।
अरे उन्हीं दुष्टों के लिए हथियार बनने तो जा रहा हूं पगली।
अगर अगर तुम्हारे पीछे उन्होंने मेरा विवाह कर दिया तो?
विवाह? अरे तुम्हारा मेरा विवाह तो हो चुका है।
कब?
इस जन्म से पहले स्वर्ग में।
स्वर्ग में?
हाँ स्वर्ग में। देखोगी स्वर्ग?
हाँ, कहाँ है?
स्वर्ग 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 स्वर्ग, वो रहा स्वर्ग उस चांद में।
कहाँ है?
कुछ दिखाई दे रहा है?
मुझे तो दिखाई नहीं दे रहा।
तुम्हें कुछ दिखाई दे रहा?
हम्म।
तुम्हें काम करो, चांद की तरफ देखो। अरे मेरी तरफ नहीं, चांद की तरफ।
हाँ
अपनी आंखें बंद कर लो
हाँ।
और तीन बार ओम बोलो, लंबा।
हम्म। ओम ओम ओम।
I love you.
राधा, पूरा करूंगा अपना वादा।
लखन,
मेरा इंतजार करना। देबू देबू जी कहा लगे कि मैं थारी राधा के साथ घूमने जाऊं, तो मैंने देबू जी से कहा ना जी ना, हमारे खानदान में छोकरी शादी से पहले घूमने ना जाए। तो देबू जी फौरन मान गए। इसको कहते हैं खानदानी शराफत।
India is great. My name is Lakhan.
पति हो तो बेटा ऐसा हो।
जी हाँ, पति हो तो ऐसा। श्री राम जी, छह महीने गुजर गए, मेरा लखन अभी तक नहीं आया। हमारे प्रेम की लाज रखना।
छह तारीख को बिशंबर और भानु ने देबू की जन्मदिन पार्टी पर तुम्हें और मुझे न्योता दिया है।
तुम जाओ, मैं नहीं जाऊंगा।
तुम्हें जाना होगा राम, राधा की खातिर। उस बेचारे का कोई नहीं है, लखन भी तो यहाँ नहीं है।
क्या कहा? देबू की जन्मदिन की पार्टी में आपने राम को भी बुलाया है?
<laughs> अरे मैंने तो उसकी मां को भी न्योता भेजा है, ताकि आए और अपनी आंखों से देख ले कि कैसे उसकी इज्जत, उसका घमंड विशंबर की जूती तले मसला जा रहा है।
मैं कुछ समझी नहीं।
अरे राधा लखन की लुगाई बनने वाली थी ना।
ये तो सारा शहर जानता है।
हाँ, वही राधा सारे शहर के सामने लखन के नहीं बल्कि देबू के गले में बाहें डालेगी।
हाँ?
और रंग परे की वैश्याओं के बीच नाच नचाऊंगा उस हराम की छोरी से।
नहीं माँ जी, मैं वहां न जाऊं। मैं जहर खा लूंगी मगर वहां हरगिज न जाऊंगी।
राधा बेटी, औरत का संघर्ष उसके आंसुओं से नहीं, उसके निश्चय से होता है। अगर तुम्हारे दिल में सच्चा प्रेम और निश्चय है तो झूठ के पांव टूटते देर नहीं लगेगी।
आज जो महफिल जमेगी उसे सारी दुनिया देखेगी।
आहा, राधा बेटी, जो भी गीत गई हो इस घर की और देबू जी की प्रशंसा में गाई हो, समझ गई ना?
हाँ। जी।
देख। India is great.
स्वागतम स्वागतम।
नमस्ते।
बस हमारी महफिल में चांद और सूरज की कमी थी, वो भी आ गए।
माथुर साहब देखिए कौन है, राम राम। जय हो, जय हो, धन्य भाग हमारे जो राम जी पधारे।
आइए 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 आ बेटे,
आइए।
तशरीफ रखिए, ये हमारे खास मेहमानों के लिए खास जगह। बैठिए।
राधा, वो देखो राम आए हैं।
भाइयों, अब आपके सामने देवधर शास्त्री की सुपुत्री राधा हमारे बेटे देबू के जन्मदिन के अवसर पर एक रस भरा गीत सुनाएगी। भाई बात यह है कि कुछ लोगों को इसका नाच गाना अच्छा भी लगे और कुछ लोगों को बुरा भी लगे, लेकिन जिन्हें बुरा लगे वो अपनी जगह पर बैठे रहें, उठने की कोशिश ना करें, क्योंकि नाचने गाने वाली वेश्याएं आई हैं तो क्या हुआ, महफिल तो शरीफों की है। <laughs> भाई राधा, गुणवंती, उठो, सारी महफिल की नजरें तुम्हारी तरफ लगी हुई हैं, उठो, अपना मधुर गीत हमारे सामने आकर शुरू करो। आओ आओ ना। <laughs> देखिए कितनी खूबसूरत लग रही है। जाओ देबू के पास। आ?
बड़ा दुख दीना तेरे लखन ने, बड़ा दुख दीना तेरे लखन ने, बड़ा दुख दीना। सुध बुध बिसराई मेरी नींद चुराई, मेरा मुश्किल कर दिया जीना। बड़ा दुख दीना तेरे लखन ने, बड़ा दुख दीना। हो राम जी बड़ा दुख दीना।
हर जाई। निर्मोही ये कैसा जो मैं जानती, ऐसा तो मैं करती प्यार कभी ना। बड़ा दुख दीना तेरे लखन ने, बड़ा दुख दीना, बड़ा दुख दीना।
अरे किस लखन की बात करे है तू? है
लखन ने, लखन ने, मेरे लखन ने, सजन ने, सजन ने, मेरे सजन ने, सजनों के सजन ने, मेरे लखन ने।
मार डालूंगा तन्ने मैं। आया
ए जी ओ जी, ए जी ओ जी, लो जी सुनो जी, मैं हूँ मन मौजी, करता हूँ मैं जो वो तुम भी करो जी। वन टू का फोर, फोर टू का one, my name is Lakhan, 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 सजनों का सजन मेरा नाम है लखन। ए जी ओ जी लो जी सुनो जी, मैं हूँ मन मौजी, करता हूँ मैं जो वो तुम भी करो जी। वन टू का फोर, फोर टू का one, my name is Lakhan, my name is Lakhan, सजनों का सजन मेरा नाम है लखन।
Wow. Hi.
Hello mister Vishambar, welcome welcome here.
Vivia ji, आपने सर जॉन को हमारी समस्याएं समझा दी है ना?
जी हाँ, मैंने सब बता दिया है।
बता दिया दिया। और
तुमको सजा मिलेगा मैन, क्योंकि तुमने सर जॉन के साथ धंधे में धोखा किया है, धोखा किया है। मैंने नहीं किया सर, शंकर ने किया है। शंकर किसका आदमी था? मेरा। ये वादा किसने किया था? मैंने किया था। तो सजा किसको मिलनी चाहिए? उठाओ इसे, ले जाओ इस लाश को।
विविया जी, आप कहें तो हम बाद में आ जाएं।
बाद में, बाद में। हाँ,
घबराइए मत, चलिए मेरे साथ।
आ जाओ, आ जाओ।
क्या हाल है भाई विशंबर?
विविया जी ने तो आपको सब कुछ बता ही दिया होगा सर। हाल तो
पतला है, पतला।
सर जॉन का कहना है कि ram lakhan को खत्म करने से ज्यादा जरूरी है केसरिया विलायती को जेल से छुड़वाना।
क्यों?
क्योंकि हमारा छब्बीस करोड़ का माल बॉर्डर के उस पार कहां पड़ा है, ये सिर्फ केसरिया को ही मालूम है।
लेकिन लखन के पुलिस ऑफिसर बन जाने से हमारी अड़चनें बहुत बढ़ गई हैं सर जॉन।
लेकिन हमने तो सुना है कि इंस्पेक्टर लखन आपसे हाथ मिलाना चाहता है।
ये सब उसकी चाल है सर।
सर जॉन का कहना है कि इन हालात में लखन को अपने कमान का तीर बनाओ, ऐसा तीर जिसके आगे राम भी कुछ ना कर सके।
नहीं, अगर हम खेलेंगे तो वो भी तो खेलेंगे ना सर।
खेलने दो, खेलने दो, हम बाद में खेलेंगे।
वाकई ये आपकी भक्ति है शारदा बहन कि आज राम तरक्की पाके सीनियर इंस्पेक्टर बन गया और लखन को राम की कुर्सी मिल गई।
सुना है माँ जी, आप दो महीने के लिए तीर्थ यात्रा पर जा रही हैं?
हाँ गीता, मैंने शिव जी से कामना की थी कि जिस दिन ram lakhan मेरी इच्छा अनुसार बन जाएंगे उस दिन मैं अमरनाथ की यात्रा करने जाऊंगी।
मैं समझ सकती हूँ माँ जी, आज आपका कितना बड़ा संघर्ष खत्म हुआ होगा।
संघर्ष खत्म हुआ है, लेकिन युद्ध नहीं। युद्ध तो अभी शुरू होना है।
मुझे इस युद्ध में तो जीतना ही है सेठ जी। जिंदगी में गरीबी बहुत देखी है, बहुत। लेकिन आप लोग मुझे ऐसे छोटे छोटे चॉकलेट के डिब्बे देते रहेंगे तो मेरे गरीबी हटाओ प्रोग्राम का क्या होगा?
अभी रख लो लखन भैया, और एक बार काम तो हो जाने दो, बड़े डब्बे भी भिजवा देंगे।
अरे भैया आइए, क्या भैया आइए।
तुम्हें याद दिलाने आया हूं कि ड्यूटी के बाद मां को रेलवे स्टेशन छोड़ने जाना।
हाँ मालूम है भैया, आप चलिए मैं आता हूं।
तो हम चले?
अरे मेरा मतलब है सेठ जी, ये चॉकलेट के डिब्बे को पुलिस स्टेशन थोड़ी लाता है। घर पर बुलाइए, खिलाइए, पेट भर खाएंगे, खूब खाएंगे। और जब आप इसे इतने दिल से लाएं तो इसे हमारे दिल के पास ही रहने दीजिए, काम हो जाएगा।
जी।
My name is हो गया।
Lakhan.
जुग जुग जियो मेरे बच्चों, ईश्वर तुम्हारे प्रेम और एकता को हमेशा ऐसे ही बनाए रखे।
अरे भैया आप?
खाना खाया?
अरे कैसे खा लेता भैया आपके बिना, भूख तो लग रही थी, सोचा डफली बजा लूं। अभी खाना गर्म करके लाता हूं।
आ बैठ बैठ यहां। जब तू पैदा हुआ था ना, तो मैंने गांव में जा जाकर चिल्ला चिल्ला कर सबसे कहा था, मेरा भाई आया है, मेरा लखन आया है, मेरा लखन आया है।
हाँ माँ ने बताया था मुझे,
तो माँ ने तुझे यह भी बताया होगा कि पिताजी ने हमारा नाम राम लखन क्यों रखा है?
राक्षसों का नाश करने के लिए।
हम्म, श्री राम और श्री लक्ष्मण के आदर्शों पर चलने के लिए।
ओ भैया, ये सब पुरानी बातें हैं। आजकल रामायण सिर्फ एक पुरानी किताब है, एक ड्रामा है, एक टीवी सीरियल है, जो देखने में अच्छा लगता है मगर करने में बहुत फर्क है। आजकल जमाना बिल्कुल बदल चुका है भैया।
जमाना हमेशा बदलता रहा है लखन, और हमेशा बदलता रहेगा। लेकिन हजारों सालों से चली आ रही रामायण की बातें और आदर्शों को सत्तर अस्सी साल जीने वाला इंसान ना कभी बदल सका है और ना कभी बदल सकेगा। तुम और मैं तो कुछ भी नहीं।
आपकी बातें मुझे कुछ समझ नहीं आ रही भैया।
समझ में नहीं आ रही? मैं समझाता हूं। आज पुलिस की वर्दी पहनकर जो चॉकलेट का डिब्बा तुम खाने की कोशिश कर रहे थे, वो चॉकलेट का डिब्बा तुम्हारे लिए कल जहर का डिब्बा बन सकता है। और तुम्हें जहर खाते देख ना मां बर्दाश्त कर सकती है और ना ही मैं।
अरे भैया मैंने मैंने ऐसे कुछ नहीं किया भैया।
ना ही तुम करोगे।
भैया अपनी कसम मत देना, आपको मेरी कसम, मेरे सर की कसम, मेरा मरा वो मुंह देखोगे।
लखन,
कसम नहीं, कसम नहीं, कसम नहीं।
इडियट।
मेरे दो अनमोल रतन, एक है राम तो एक लखन।
सर, ये बीबी रोडवेज के ट्रक खुलेआम बिना किसी चेकिंग के।
पांडे जी, बड़ा हाथी पकड़ने से पहले थोड़ी सी रस्सी को ढील देनी चाहिए। वन टू का फोर और फोर टू का वन। जाने दो, बीबी रोडवेज वाले हमारे रिश्तेदार हैं, उनके ट्रकों को रोककर क्या हमारी नाक कटवाओगे? चाची क्या कहेगी, चाचा क्या कहेगा?
वाह भतीजे वाह, तुम हमारे इम्तिहान में पास हो गए।
Thank you. हंगामा हो जाएगा माथुर साहब। चाचा बिजनेसमैन, भतीजा पुलिसमैन, फिर चैन ही चैन। मेरी पहली दक्षिणा
कितने?
एक लाख रुपए।
भानु, इसे एक लाख रुपया दे दो।
Thank you once again चाचा।
हो गए रिश्ते पक्के, अरे खा लो लड्डू बच्चे।
हम्म, लड्डू, प्यार के लड्डू।
हाँ।
खा लो चाचा।
नहीं बेटे, मुझे डायबिटीज है, डॉक्टर ने मना किया है, मैं मर जाऊंगा।
नहीं मरोगे?
मैं मर जाऊंगा।
मेरी खातिर एक तो खा लो।
मर जाऊंगा। नहीं बेटे, नहीं भतीजे, नहीं भतीजे।
खा लो चाचा, प्यारे चाचा, खा लो चाचा, खा लो, खा लो। खा गए चाचा, खा गए चाचा। राधा, तुम्हारे साथ हुए हर जुल्म का जवाब मैं उन्हें दूंगा। विशंबर भानु के पास रखी हर चीज हमारी है और उसे मैं हासिल करके रहूंगा। राधा, इस जंग में अगर तुम्हारा साथ छूट गया तो समझ लो कि लखन मर गया।
नहीं नहीं लखन, मैं मैं तुम्हारे साथ हूँ।
ये रहे तुम्हारे दो लाख रुपए।
दो लाख? Two lakhs.
Thank you चाचा। Stop it! Stop it!
अरे भैया आप यहाँ?
मिस्टर लखन, हमें तुम्हारे इस बैग की तलाशी लेनी है।
इस बैग की? इस बैग में कुछ नहीं है भैया, घर का सामान है।
मिस्टर शर्मा, इस बैग की तलाशी लो।
Yes sir.
भैया बैग में कुछ नहीं, घर का सामान है।
Mister Lakhan, it's an order. Lakhan,
Sir ये बैग।
बैग खोलो जल्दी।
काशीराम, एक बात मेरी समझ में ना आवे कि ये वन टू फोर के चक्कर में अपना लखन इंस्पेक्टर तो बन गया, पर इसके पास इतना पैसा कहां से आया?
सेठ जी बड़ा रुबाब है लखन का।
कर बाय गॉड,
बाय गॉड किसी को भी जेल में बंद कर देवे।
बाय गॉड।
हम्म, सड़की हो गया है सड़की। वो आपके सेठ जी है ना, बिब्बी रोडवेज वाले, उनकी तो गिग्गी बंद गई उसके सामने।
काशीराम तू सीधा बैठ जा, मेरी गिग्गी ना बंधे किसी के सामने।
<laughs> सेठ जी बंद गई गिग्गी।
क्या? किसकी?
आपकी।
कैसे?
हवलदार जमशेद, दुकान को घेर लो। बैठे रहिए, बैठे रहिए। लोग उठने बैठने में हेरा फेरी कर जाते हैं।
सेठ जी धाड़ पड़ गई।
क्या पड़ गई?
लखन भैया।
आज से हम लखन भैया नहीं, इंस्पेक्टर लखन प्रताप सिंह हैं। आ आ आ आ आ आ। जमशेद, बताइए जनता की क्या क्या शिकायतें हैं?
हमारी शिकायतें?
हाँ, तुम्हारी शिकायतें। सुनिए सुनिए, रिपोर्ट नंबर एक,
बनिया देवधर शास्त्री चावल में कंकर मिलाता है।
रिपोर्ट नंबर दो,
तोलते हुए कांटे में बट्टा मारता है।
रिपोर्ट नंबर तीन,
भाव बढ़ाने के लिए अंदर वाले कमरे में घी तेल जमा करता है।
हाँ, और मिलावट और जमाखोरी की सजा
तीन साल कैद
और पचास हजार रुपए जुर्माना। आवाज आवाज।
मेरी बात तो सुनो बेटा,
कानून का आदमी जनता की आवाज सुनेगा या मुजरिम की?
जब भी तुम डांटे हैं ना तो मन्ने बहुत प्यारा प्यारा लगे। उकी बाबा नूनी काका, ये तेरी अपनी दुकान है बेटा, तेरा अपना घर, अपने घर में दाड़ मारेगा तो क्या कहेगी शारदा बहन?
हम्म, जमशेद जी, तुम जाओ, हम आते हैं। काशीराम मां का नाम लेकर मुझे जज्बाती कराई है बढ़िया।
जी, ये बढ़िया नहीं है लखन भैया, राधा का बाप है तुम्हारा देवधर काका। काका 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 काका
काका, बचपन वाला काका, भूल गए काका। देखो राधा बेटी कैसे तेरा इंतजार कर रही है, और मैं और ये काशीराम अभी तेरे ही बारे बातें कर रहे थे कि लखन नहीं आया, लखन आया नहीं अभी तक। अभी तो यही था।
अब आए हो तो चाय पी के जाओ, राधा से मिल के जाओ।
हाँ क्यों नहीं, क्यों नहीं, मेरा मतलब है राधा ने तुम्हारे लिए लड्डू बना रखे हैं, खा कर जाओ जी।
हम्म, एक शर्त पर
क्या?
कि देवधर काका खुद अपने हाथों से चाय बनाकर पिलाएं तो।
जरूर पिलाएंगे, आज तो इनके बाप को भी पिलानी पड़ेगी। तुम ऊपर तो चलो, राधा से तो मिलो। क्यों सेठ जी?
रखियो लाज तू आज हमारी, संकट कितने देगा तू और मुझे को। लखन बेटा लड्डू खा, लड्डू खा तू।
काका याद है बचपन में हमें राधा लड्डू खिलाया करती थी?
अरे याद है बेटा, सब कुछ याद है। तू क्या प्यारी प्यारी हरकतें किया करता था।
तो आज भी हम तभी खाएंगे जब राधा अपने हाथों से हमें लड्डू खिलाएगी।
अरे हाँ क्यों नहीं, क्यों नहीं, राधा बेटी खिला दे अपने हाथ से लड्डू, दरोगा जो बन गया है दुश्मन। <laughs> मेरा मतलब है Lakhan, D D T police inspector C P W D.
Kashiram तुमने काका को बताया नहीं कि लखन ने किन किन हरामियों को पकड़ा है?
जी, पकड़ा जी, सबको पकड़ा, सिर्फ एक हरामी ने छोड़ के।
काशीराम किसको?
सेठ जी आपका नाम लेते हुए मैंने बड़ी शर्म आई।
काशीराम
सेठ जी कहने का मतलब ये है कि लखन भैया ने सबसे पहले तो वो अपना सेठ धनी राम है ना, उसके यहाँ धाड़ मारी और उसको बंद कर दिया। और वो दूसरा वो बढ़िया दीना राम है ना, उसको थाने में उल्टा लटका के इसी जगह जूते मारे कि आसमान लाल कर दिया।
राधा, कर भाई गॉड, मैं तुम्हारे लिए सोने की चूड़ियां लाया हूं, पहन लो।
और वो तीसरा
लखन, लखन, हमारा क्या होगा?
वही होगा जो मंजूर लखन होगा।
ये लखन छोटी मोटी हेराफेरी तो कर सकता है विविया जी, लेकिन केसरिया जैसे कैदी को जेल से बाहर नहीं निकाल सकता। और फिर केसरिया का केस तो राम के हाथ में है।
केस राम के हाथ हो या लखन के, हमें केसरिया चाहिए हर कीमत पर।
विशंबर और सर जॉन के क्या ताल्लुकात है और सर जॉन का अड्डा कहां?
ओए गुड मैन, मैंने सौ बार कहा ना, सर जॉन का अड्डा मुझे नहीं मालूम है।
सर जॉन का अड्डा कहां है?
सुना भैया, विविया ने लखन को अपने घर बुलाया है।
हा?
नहीं नहीं।
हमें इस बात का पूरा यकीन है लखन कि तुम केसरिया विलायती को जेल से निकाल लाओगे।
Thank you.
और हम तुम्हें बारह लाख का एक बंगला और दो लाख कैश भी दे देंगे।
अरे <laughs>
तुम भिशंबर और भानु से बड़ा बनना चाहते हो, ये भी मैं जानती हूँ।
आपने ये सब कैसे जान लिया?
ये रहा तुम्हारा दो लाख रुपए एडवांस।
Thank you.
लेकिन भिशंबर और भानु से बड़ा बनने का सिर्फ एक ही तरीका है लखन, कि तुम सर जॉन के दिल और दिमाग पे छा जाओ। सर जॉन तुम्हें जमीन से आसमान पर बिठा देंगे।
अरे मैं जानता हूं विविया जी, विशंबर और भानु को आसमान पर बिठाने वाले भी सर जॉन ही हैं।
<laughs> ठीक समझा तुमने, लेकिन कई लोग तो आसमान पर पहुंचकर अपनी औकात ही भूल जाते हैं।
औकात, इंसानियत भी भूल जाते हैं विविया जी। वहां आसमान पर रहकर जमीन पर रहने वाले लोगों को मुर्दा समझने लगते हैं, मुर्दा। <laughs> वैसे आपके और मेरे ख्यालात कितने मिलते हैं Vivia ji.
I wish you all the best Lakhan.
Thank you, thank you very much. मैं आपसे किया वादा जरूर पूरा करूंगा।
अगर ये लखन विविया के दिल में बैठ गया तो हम सबका सत्यानाश कर देगा, और फिर वो सर जॉन की गोद में बैठकर हम पर गोली चलाएगा।
ये वो चाबी है जिससे दुनिया का हर ताला खुल सकता है। इसे मास्टर की कहते हैं दोस्त।
केसरिया बिलायती, बता सर जॉन का अड्डा कहां है?
ओए यू दूसरा good man.
You stupid bad man! अगर तुम अपने आप को मास्टर समझते हो और तुम ये समझते हो कि तुम्हें ऐसी कोई चाबी मिल जाएगी जिससे तुम ताला तोड़ के भाग जाओगे, तो तुम गलत हो, समझे? Three not three will hang you till death. My name is Lakhan. Madhuram, पंछी उड़ना ना पा।
सर, केसरिया विलायती भाग गया।
क्या केसरिया भाग गया?
मैं पूछता हूं कैसे भाग गया वो?
तुम जैसे खिलाड़ी से मिलकर हम बहुत खुश हुए Lakhan.
Thank you sir, thank you very much.
Bad brother, बड़ा ही होनहार हीरो है सरजान।
केसरिया को छुड़ाने की खुशी में आज रात सरजॉन ने तुम्हारे लिए एक शानदार डांस पार्टी रखी है।
Dance party? Divya ji, क्या मैं अपने पुराने गरीब दोस्तों को भी बुला सकता हूँ?
हम्म,
हरगिज नहीं।
बिल्कुल नहीं।
दिव्या जी, वो लोग भी बहुत अच्छा डांस करते हैं।
देखा है, देखा है, ये अंग्रेजी डांस है भतीजे जी, कोई गली कूचों में ढोल बजाकर भीख मांगने वालों का डांस नहीं है।
देखा है। <laughs>
देबू ने अमेरिका से डांस करने वालों को इस पार्टी में बुलाया। देखना, जब हमारा देबू गाएगा, डांस करेगा तो विविया जी भी देख के दंग रह जाएंगी।
दंग रह जाएगी।
ओ रियली? तो फिर क्यों ना दोनों पार्टियों को बुलाया जाए और एक मुकाबला हो जाए।
और इस मुकाबले में जीतने वाले को हम मुंह मांगा इनाम देंगे।
मुंह मांगा?
मुंह मांगे इनाम का मतलब समझता है तू बेटा? अरे वो इनाम में तेरी राधा को भी मांग सकता है।
राधा?
हाँ।
राधा को तो मैं उसे आधा भी नहीं दूंगा मामा।
देख भांजे, अगर आज की रात तेरी हार हुई तो समझना हम सब बर्बादी के जाल में फंस गए।
अरे मामा, अमेरिका में पूरे बारह साल डांसिंग की है मैंने। ये हिंदुस्तानी टट्टू क्या नाचेंगे मेरे साथ?
वो पान जो वो लोग खा रहे हैं उसमें देबू ने वो गोली मिलाई है कि खाते ही सब पागल हो जाएंगे।
वो पान में कुछ गड़बड़ है।
संभालो दोस्त, दुश्मन हमें मिटाने के चक्कर में है।
केसरिया विलायती को निकालने में किसी अपने ही आदमी का हाथ था और इसका पता तुम्हें लगाना होगा राम। आप लोग ये ना भूलें कि अगर केसरिया विलायती मुझे तीस दिन में नहीं मिलता तो शायद मुझे सरकार को इस्तीफा देना पड़े। कौन हो सकता है ऐसा विश्वासघाती?
दोस्तों, आज इस महफिल में कई मस्ताने हैं। एक शम्मा, दो परवाने, एक हसीना और दो दीवाने हैं। लेकिन एक है हीरो और एक है जीरो। अब आप ही बताइए कौन है हीरो और कौन है जीरो?
करते हैं सब मुझे सलाम, लेते हैं सब मेरा नाम। हो करते हैं सब मुझे सलाम, लेते हैं सब मेरा नाम, मेरा नाम, मेरा नाम, मेरा नाम, मेरा नाम। मैं हूँ वो हीरो, हीरो मैं हूँ वो हीरो, हीरो ये है वो जीरो।
हीरो जीरो जीरो, बोलो भाई जीरो।
करता नहीं कोई मुझे सलाम, लेता नहीं कोई मेरा नाम। दस को मैं दस लाख करके दिखा दूं, दस लाख को हाँ करके दिखा दूं, दिखा दूं। मैं हूँ वो जीरो, हा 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 जीरो, मैं हूँ वो जीरो, हा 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 जीरो, हाय मेरे हीरो। हा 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 जीरो, हाय मेरे हीरो, हाय मेरे हीरो।
मिस्टर हीरो तू बतला, प्यार मोहब्बत चीज है क्या? मिस्टर हीरो तू बतला, प्यार मोहब्बत चीज है क्या?
तौबा प्यार का नाम न लो, काम है ये दीवानों का। तौबा प्यार का नाम न लो, काम है ये दीवानों का।
No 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 no, हे मिस्टर जीरो तू बतला, प्यार मोहब्बत चीज है क्या?
प्यार प्यार है और है क्या, ये काम नहीं दीवानों का, ये काम तो है दिल वालों का। ये काम तो है दिल वालों का, ये काम तो है दिल वालों का।
ओए ओए ओए, क्या कहना क्या खूब कहा, क्या कहना क्या खूब कहा।
खूब कहा क्या खाक कहा।
डालो खाक सभी बातों पे, डालो खाक सभी बातों पे, दिल से दिल टकराने दो। ओ जी ओ हीरो, बोलो जी जीरो।
Mister Hero, Mister Zero, Mister Hero, Mister Zero, ना पड़े है ये मुश्किल, तुम में कोई आशिक हो तो मैं दे देती उसको दिल।
मेरे नाम के चर्चे हैं शहर के सभी हसीनों में। रू रू रुक, जरा रुक जरा रुक, जाने कौन है लेकिन एक दीवाना है हम तीनों में। दीवाना है इन तीनों में, दीवाना है इन तीनों में।
Oh no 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 no.
करते हैं सब मुझे सलाम, लेते हैं सब मेरा नाम, मेरा राम मेरा राम मेरा राम मेरा राम। मैं हूँ वो हीरो, हीरो, मैं हूँ वो हीरो, ये है वो जीरो। दस को मैं दस लाख करके दिखा दूं, दस लाख को हाँ करके दिखा दूं, दिखा दूं। मैं हूँ वो जीरो, हाय मेरे हीरो, मैं हूँ वो जीरो, हाय मेरे हीरो।
हाँ बोलो, कौन क्या?
मैं शोला हूँ, मैं शोला हूँ, मैं शोला हूँ, मैं बिजली हूँ, मैं बिजली हूँ, मैं बिजली हूँ, मैं पर्वत हूँ, मैं पर्वत हूँ, मैं सागर हूँ, मैं सागर हूँ, मैं तूफान हूँ, मैं तूफान हूँ, मैं जादू हूँ, मैं जादू हूँ, मैं आशिक हूँ, मैं आशिक हूँ, मैं जीरो हूँ, मैं जीरो हूँ।
नहीं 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 नहीं।
My name is lakhan, my name is lakhan.
He is a hero, he is a hero.
कानों से सुना गलत हो सकता है कमिश्नर साहब, मगर आंखों से देखा नहीं। हम सब ने देखा मिस्टर लखन सर जॉन की पार्टी में शराब और नाच के नशे में मस्त है
था। अरे मैंने कब कहा कि मैं नहीं था? लंका ढाने के लिए उसका भेदी बनना पड़ता है ना। ये मेरा सीक्रेट मिशन था। मैं सर जॉन के घर तक पहुंचना चाहता था।
इस मिशन के लिए क्या तुमने कमिश्नर साहब से परमिशन ली थी या किसी पुलिस वाले से मदद ली?
माफ करना सर, राम साहब के काम करने का तरीका अलग है और मेरे काम करने का तरीका अलग है। आप सब जानते हैं सर,
जी हां, ये सब आप ही के काम करने के तरीकों को जानने की कोशिश कर रहे हैं मिस्टर लखन, कि एक मामूली अफसर थोड़े से ही दिनों के अंदर गाड़ी, बंगला, फ्रिज, टीवी ये सब कैसे हासिल कर सकता है।
सबको मालूम है सर, मेरी लॉटरी निकली है, इसका मेरे पास सबूत है।
हम्म आजकल सभी काले कारनामे करने वालों की ही लॉटरी निकलती है, बेचारी किसी गरीब की क्यों नहीं।
तो आपके कहने का मतलब है कि इन सब काले कारनामों का बादशाह मैं हूं।
बादशाह ना सही, लेकिन वो सिपाही जरूर हो जो निगरानी रखते वक्त अपनी आंखें बंद कर लेता है। जीवा और बिशंबर जैसे लोगों से दोस्ती करता है, उनके साथ धंधा करता है। केसरी बिलाती जैसे कैदियों से।
भैया,
भैया मत कहो मुझे। इस वक्त तुम पुलिस स्टेशन में हो और अपने सीनियर से बात कर रहे हो। सर, इंस्पेक्टर लखन से पूछा जाए कि ऐसे हालात में पुलिस डिपार्टमेंट के लिए ठीक नहीं होगा कि इन जैसे अफसर की बदली कर दी जाए या इन्हें पुलिस डिपार्टमेंट से हटा दिया जाए।
मुझे हटाने और बदली कराने का ख्याल तो सिर्फ मेरे दुश्मन को आ सकता है सर, या उसको जो मेरी तरक्की, मेरे नाम, मेरे पैसे पर रश करता हो या मेरी कामयाबी पर जलता हो।
तुम्हारा मतलब है कि मैं तुमसे जलता हूं?
बिशंबर और भानु मुझसे कहा करते थे सर, मगर मुझे कभी यकीन नहीं आता था कि भाई भाई पर कैसे जल सकता है। लेकिन आज लेकिन आज मुझे पूरा यकीन हो गया सर कि धंधे और कैरियर के बारे में भाई भाई से जल सकता है।
तुम्हारा मतलब है कि मैं तुमसे जलता हूं?
हां, तुम मुझसे जलते हो।
मैं तुमसे जलता हूं?
हां, तुम मुझसे जलते हो।
मैं तुमसे जलता हूं?
हां,
मैं जलूंगा तुझसे, अपने भाई से। तेरी तरक्की में मैं जलूंगा, मैं जलूंगा तुझसे, मैं जलूंगा तेरी कामयाबी से, मैं जलूंगा।
Ram, behave yourself.
मुझे ताज्जुब है राम कि तुम जैसा आदमी इतना जज्बाती हो गया एकदम।
जी सर, मैं जज्बाती हो गया। I am sorry, I am sorry friends, I am sorry.
<laughs> अब देखना भानु, कैसे टूटते हैं उस बुढ़िया के दोनों हथियार।
बहुत लंबा सफर है बहन, अमरनाथ जी की यात्रा का। क्या मालूम कब दर्शन होंगे।
इस छड़ी के सहारे पहुंच जाएंगे, कभी तो पहुंचेंगे।
भाई वाह, तरक्की हो तो ऐसी हो। बेटा लखन, बहुत बहुत मुबारक हो इस नए बंगले की।
बस आप ही का आशीर्वाद है माथुर साहब।
अब बेटा एक काम और करो, इस नए बंगले में एक नई नवेली चांद सी दुल्हन और ले आओ।
आपने बिल्कुल वही कहा जो मैं सोच रहा था।
मैं तो ये सोच भी नहीं सकती थी कि तुम पाप की कमाई से अपना घर बनाओगे।
किसने कहा यह सब तुमसे?
राम भैया ने बापू को सब कुछ बता दिया है कि तुम क्या हो और क्या होने वाले हो।
क्या होने वाला हूं? क्या होने वाला हूं मैं?
एक दिन, एक दिन जेल जाने वाले हो। धोखा दिया है तुमने मुझे। नहीं चाहिए तुम्हारा प्यार। ये लो तुम्हारी चूड़ियां और भूल जाओ मुझे, भूल जाओ।
राम भैया।
शत्रु दमन करके ही जी। वाह जी वाह माथुर साहब, मान गया मैं आपको। आपका फॉर्मूला चौंतीस तो एकदम फिट बैठ गया, बाई गॉड फिट बैठ गया।
लखन, लखन, ए लखन।
जी राम भैया।
तुम यहां? लखन कहाँ है?
लखन आपसे मिलके नहीं गए?
क्या मतलब?
जी वो तो वो तो घर से।
घर से क्या?
वो तो घर छोड़ के चले गए। जी अपना सामान साथ लेके गए और माँ जी का मंदिर भी।
माँ?
हम तुम्हें तुम्हारी कुर्सी का पैसा देते हैं बैडमैन, राम के भाई लखन होने का नहीं।
मतलब?
तुम्हारे भाई राम ने तुम्हें इंस्पेक्टर की कुर्सी से हटा देने की कसम खा ली है।
किसने कहा यह तुमसे?
हमारी भी सी I D है बैड ब्रदर।
बस अपना काम हो गया।
हो गया।
लखन, लखन।
लखन, तुम जो चाहो करो, अब मैं तुम्हारे रास्ते में कभी नहीं आऊंगा। मां यात्रा जाने से पहले इस मंदिर की जिम्मेदारी खास तौर पर मुझ पर छोड़ गई थी और मैं ये मंदिर लेने आया।
यह मंदिर यहीं रहेगा
यह मंदिर वहां रहेगा जहां मां रहेगी,
और मां भी यहीं रहेगी मेरे पास।
मां कहां रहेगी इसका फैसला मां करेगी, तुम नहीं।
तो फिर जब तक मां नहीं आ जाती उसका मंदिर यहीं रहेगा।
कहां? यहां? यहां जहां की हर चीज पाप और बेईमानी की कमाई से है, यहां मां का मंदिर रहेगा लखन?
पाप और पुण्य तो आप जैसे दकियानुसी लोगों के बनाए हुए शब्द हैं, जो पुण्य और ईमानदारी का घमंड लिए घूमते फिरते हैं, जो ना किसी के जज्बात को समझते ना किसी का दर्द।
किसके दर्द की बात करते हो तुम?
उसी का जिसका मंदिर तुम ले जाना चाहते हो। अरे कभी सोचा है मां के दर्द को, उसके बीते हुए जख्म को?
तुम तो मां के बीते हुए जख्मों की बात कर रहे हो लखन, जो मैं भी अच्छी तरह से जानता हूं, लेकिन मैं उन आने वाले जख्मों के बारे में सोच रहा हूं, वो जख्म जो मां के लिए उन जख्मों से भी ज्यादा भयंकर होंगे, जब वो आकर देखेगी तुम्हारा ये असली रूप, एक वर्दी में छुपा हुआ एक चोर, एक डाकू, कानून का रखवाला जो एक दिन खुद कानून के गिरफ्त में होगा। कितना गहरा जख्म पहुंचेगा उसके दिल पर, यह कभी सोचा है तूने? क्या बीतेगी उसके दिल पर, क्या बीतेगी जब वो आकर देखेगी उसके दो बेटे राम और लखन, जो उसकी उम्मीदें थी, उसके हथियार थे, उसकी शक्ति थी, आज कट चुके हैं, बढ़ चुके हैं।
इसके जिम्मेदार भी तुम हो भैया।
मैं?
हाँ तुम। छोटे भाई को हमेशा छोटा ही समझते रहे। जब जब मैंने आगे बढ़ना चाहा कोई ना कोई पत्थर मेरे सामने रखते गए, और जब बढ़ गया तो बनती हुई सीढ़ी को तोड़ने की पूरी कोशिश की। देवधर को भड़काया, कमिश्नर साहब को भड़काया, पुलिस डिपार्टमेंट में सबके सामने थप्पड़ मारकर जलील किया, यहां तक कि मेरी बचपन की मोहब्बत राधा को मुझसे हमेशा के लिए दूर कर दिया। अब क्या चाहते हो तुम? मुझसे मेरी मां को भी दूर कर देना चाहते हो? एक ही बच्चा है सहारा, वो भी छीन लेना चाहते हो?
हां, मैं तुम्हारा सब कुछ छीन लेना चाहता हूं, क्योंकि मैं तुम्हारा भाई नहीं, दुश्मन हूं। मैं तुम्हारा कमीना हूं, मैं राम जैसे भाई के नाम पर धब्बा हूं मैं। यही कहना चाहते हो तुम? बस बस, अब मैं और बर्दाश्त नहीं कर सकता। मेरे लिए एक पल भी रुकना तूफान से ज्यादा भयंकर होगा लखन।
तुम ये मंदिर नहीं ले जाओगे।
और जा।
बहुत मारा है आपने मुझे, लेकिन आज आज मार नहीं खाऊंगा।
तो क्या तुम मुझ पर मुझ पर हाथ उठाएगा?
जरूरत पड़ी तो रोकूंगा नहीं अपना हाथ आज।
तो मार मुझे, मार मुझे, मार, मार! मुझ पर हाथ उठाया तूने?
चले जाओ यहां से भैया, नहीं तो अनर्थ हो जाएगा।
अनर्थ हो जाएगा नहीं, अनर्थ हो गया है।
मैं तुम्हें यहां से मंदिर ले जाने नहीं दूंगा।
देखता हूं कैसे नहीं ले जाने देता है।
भैया
देखता हूं मैं।
नहीं भैया,
छोड़, छोड़
भैया।
बहुत बड़ा हो गया तू, अपने भाई पे हाथ उठाता है।
राम, राम, छोड़ दो, छोड़ दो लखन को।
लखन भैया, लखन भैया,
तुम्हें मेरी कसम, तुम्हें माँ जी की कसम,
मत रोको मुझे गीता,
लखन भैया तुम्हें माँ जी की कसम।
छोड़ दो।
नहीं लखन भैया, तुम्हें माँ जी की कसम।
मुझ पर हाथ उठाएगा।
डूब मरो तुम दोनों किसी कुएं में। वहां मां यात्रा पर गई है हजारों मील दूर, भगवान के पास तुम्हारे लिए, तुम्हारे लिए प्यार और एकता की कामना मांगने। और यहां, यहां तुम दोनों एक दूसरे के दुश्मन बने बैठे हो, वो भी उसके मंदिर के सामने। छी! अरे सोचो, जरा गौर से सोचो तुम दोनों। अगर अपने बारे में नहीं सोच सकते तो मां के बारे में सोचो। वो कहां होगी, क्या कर रही होगी इस वक्त वक्त
देवों के देव महादेव, जिस तरह तुमने राक्षसों का नाश करने के लिए श्री राम और श्री लक्ष्मण को साहस और शक्ति का वरदान दिया था, वही वरदान मेरे ram lakhan को भी देना, ताकि मैं अपने पति की अस्थियां गंगा में विसर्जित करके अपनी प्रतिज्ञा पूरी कर सकूं।
बैड फ्रेंड, कल की रात हम सब के लिए बड़ी भयंकर रात होगी। बैटमैन लखन, इसमें तुम्हारी बड़ी सख्त जरूरत पड़ेगी।
बॉर्डर पर रखा हुआ इक्यावन करोड़ रुपए का माल हिंदुस्तान के दीनापुर बॉर्डर पर ही उतरेगा।
यस, और बॉर्डर सिक्योरिटी फोर्स को गुमराह करेगी लखन और उसकी पुलिस पार्टी।
इसीलिए सर जॉन ने तुम्हें इस काम के लिए पांच करोड़ रुपए देने का फैसला किया है।
सारी जिंदगी सुख से रह सकते हो बेटे, बस एक बार दिल लगा के आखिरी डुबकी मार जाओ।
दिल से काम करने के लिए सीने में दिल तो होना चाहिए।
मतलब?
मतलब मेरा दिल तो आपके पार्टनर की मुट्ठी में है सर। इनसे कहिए अपनी मुट्ठी खोल दे, मेरा दिल, मेरी मोहब्बत मुझे वापस कर दे।
जरूर, पर तुम्हारी मोहब्बत है कौन?
मेरी मोहब्बत का नाम है राधा।
I am sorry.
Bishambar, Lakhan हमारा हीरो है। इस वक्त इसके दिल को दुखाने का मतलब अपने ही धंधे को नुकसान पहुंचाना है।
भैया वादा करने में क्या जाता।
ठीक है सर, आपने कहा हमने माना
माना,
लेकिन हमारा वादा तभी पूरा होगा जब हमारा माल दीनापुर की सूर्या हवेली में पहुंचेगा।
सूर्या हवेली?
हाँ
हाँ भाई, सूर्या हवेली और रेलवे लाइन के पास वाली, और है उसकी फोटो।
फोटो देखते ही तुम्हारे चेहरे की मुस्कुराहट क्यों चली गई?
अब ये मुस्कुराहट बिशंबर अंकल ही मुझे वापस कर सकते हैं।
वो कैसे?
सर, मुझे कल के काम के इनाम में पैसा नहीं, कुछ और चाहिए।
क्या?
आपका खाली कागज, विविया जी का पेन और बिशंबर अंकल के दस्तखत।
दस्तखत? किस लिए?
ये सूर्या हवेली परसों से लखन के नाम होगी।
तेरी ये हिम्मत,
ये हिम्मत! ओए बैडमैन, ये हवेली तो खंडर है, खंडर।
ये खंडर नहीं है केसरिया, ये मेरे पिता और दादा का खून पसीना है, मेरी मां का सपना है।
ये हवेली तुम्हें किसी कीमत पर नहीं मिलेगी।
और मुझे ये हर कीमत पर चाहिए।
तुम ब्लैकमेल कर रहे हो।
मैं सौदा कर रहा हूं।
अरे हम तुम्हें पांच करोड़ रुपया दे रहे हैं।
मुझे पांच करोड़ नहीं, सिर्फ ये हवेली चाहिए।
Control yourself boys, control.
बैठ जाओ बैटमैन, बैठ के फैसला करेंगे।
लखन, तुम्हें हवेली भी मिल जाएगी, ओके?
लेकिन ये हवेली मेरी जायदाद है सर।
बिशंबर, हीरे बेचने वाले लकड़ी के डब्बों की कीमत की परवाह नहीं करते। इसे खंडर दे दो। विविया।
Yes sir.
इन्हें सिग्नेचर के लिए कागज दे दो।
सिग्नेचर करो। ये कागज लखन को तभी मिलेगा जब हमारा माल हमारे पास आ जाएगा। खेल सही है?
Okay sir.
उस हरामजादे ने हमारे साथ जो खेल खेला है उसका जवाब तो जरूर मैं दूंगा उसे। माथुर देखना क्या खेल खिलाता हूं मैं।
जी,
Good afternoon sir, ये सब दिल्ली सी बी आई डिपार्टमेंट से आए हैं।
सर, मुझे कुलदीप बेदी कहते हैं, मैं हूं सी बी आई ऑफिसर। हमें आपसे कुछ बहुत जरूरी बातें करनी है।
आई सी, तो फिर आइए।
राम भैया, आप माँ जी को स्टेशन लेने नहीं गए?
लखन गया।
लखन।
अरे माँ,
जीते रहो।
कैसी हो माँ?
अच्छी हूँ। पता है तुम दोनों के लिए मैंने क्या क्या मन्नतें मांगी हैं।
क्या माँ?
राम कहाँ है?
वो वो माँ, उनकी कोई जरूरी ड्यूटी लगी इसलिए वो। चलो ना माँ, मैं सामान ले लेता हूँ। रामू, माँ का सामान अंदर ले आओ।
ये किसका बंगला है?
आओ माँ, आओ आओ।
ये कहाँ ले आए बेटे?
अपने घर माँ।
अपने घर मतलब?
मतलब तुम्हारा घर, हमारे घर।
हमारे घर?
रामू, माँ के लिए एक ऑरेंज जूस बना के लाओ।
लखन, राम कहाँ है?
बैठ जाओ माँ, तुम थकी हुई हो, पहले स्नान कर लो। देखो मैंने बाथरूम में हॉट वाटर की नई मशीन लगवाई है।
मैंने पूछा राम कहाँ है?
वो अपने घर में है, पुराने घर में।
पुराने घर?
हाँ माँ, अब मैंने और भैया ने दोनों ने अलग अलग रहने का फैसला कर लिया है। देखो माँ, एक दिन तो अलग होना होता है, कल होना था सो आज हो गए। माँ, तुमने मुझसे वादा किया था कि जब हम लोगों के घर अलग अलग बस जाएंगे तो हमेशा मेरे पास रहोगी।
घर बस गए हैं या उजड़ गए हैं?
देखो मां, ये उजड़ना बसना सब राम भैया के हाथ में है। वो खामखा मुझ पर नाराज हो गए, गुस्सा हो गए।
क्यों?
क्यों? क्योंकि मैं पुलिस अफसर बन गया मां, और पुलिस अफसर बनते ही मैंने पैसा कमाना शुरू किया। मेरी मेरी लॉटरी भी निकली मां, मैं अमीर हो गया। और अमीर होना कोई गुनाह है? मैं जो कुछ भी बना अपनी मेहनत से, अपनी दिमाग से, मैं दुनिया के साथ चलता रहा और पैसा कमाता रहा। मां, ये संतरे का जूस पी लो।
लखन, सबसे पहले मुझे राम से मिलना है।
जूस तो पी लो मां,
मैंने कहा ना, पहले मुझे राम से मिलना है।
मिलकर आ जाओगी ना मां?
हाँ, आऊंगी।
कानून की हथकड़ी उसे कभी भी लग सकती है मां, लेकिन तुम लखन के पास जाकर रहो तो ये अच्छा है मां। वो तुमसे बहुत प्यार करता है मां, और तुम भी तो तुम भी तो उसे मुझसे ज्यादा ही चाहती रही हो ना। मेरी और उसकी नहीं बनी तो क्या हुआ मां, तुम्हारी बन जाएगी। तुम तो मां हो ना। हाँ मां, मैं जानता हूं, मैं जानता हूं मैं तुम्हारा दिल हूं मां, लेकिन मैं ये भी जानता हूं कि लखन तुम्हारे दिल की धड़कन है मां, और धड़कन बिना दिल किस काम का।
मंदिर कहाँ है? राम, मुझे लखन के पास ले चलो। हाँ, मुझे लखन के पास जाना है।
अब किस चीज का इंतजार है?
किसी चीज का नहीं।
मां अपना फैसला सुना चुकी है। अगर आप चाहें तो आप भी इस घर में आ सकते हैं।
नहीं, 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 तुझे मेरी कसम। नहीं, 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 मेरी तपस्या का ये फल नहीं, ये न्याय नहीं, ये न्याय नहीं, अन्याय है। मैंने तुमसे ये तो नहीं मांगा था, मैंने विशंबर और भानु से युद्ध मांगा था, राम और लखन का युद्ध नहीं। राम लखन तो मेरे हथियार थे और उन लोगों ने मेरे हथियार तोड़ दिए। लखन, लखन जो मेरी औलाद है, आज मेरा ही कलेजा काट कर रख दिया, एक माँ का कलेजा काट कर रख दिया। हे भगवान, हे भगवान, मुझ पर तरस खाओ, एक दुखिया पर तरस खाओ भगवान, एक दुखिया पर तरस खाओ। ठाकुर प्रताप सिंह, तुम्हारी अस्थियां क्या कभी भी गंगा में विसर्जित नहीं होंगे? नहीं होंगे।
ठाकुर प्रताप सिंह, तुम्हारी अस्थियां क्या कभी भी गंगा में विसर्जित नहीं होंगी? ये अस्थियां मेरे पति ठाकुर प्रताप सिंह की है, जिसका कत्ल बिशंबर और भानु ने मेरी आंखों के सामने किया था।
मेरे दो अनमोल रतन, मेरे दो अनमोल रतन, एक है राम तो एक लखन।
मिस्टर लखन, ये है दिल्ली सी बी आई डिपार्टमेंट के मिस्टर कुलदीप बेदी। आपके ऊपर सी बी आई की तरफ से कुछ चार्जेस है, इसलिए आपको गिरफ्तार किया जाता है। ये रहा आपका गिरफ्तारी वारंट।
चलिए।
अरे लखन।
अबे लखन नहीं, लखन साहब बोल।
ओहो लखन साहब, अरे ये क्या, हमें खाने पे बुलाया और खुद ड्यूटी पे जा रहा है।
शिवा, मेरा एक काम करना यार, माँ जी का मंदिर माँ जी तक पहुंचा देना और कहना आपकी प्रतिज्ञा पूरी करके ही वापस लौटेगा लखन।
प्रतिज्ञा?
माफ करना पांडे, माँ जी की प्रतिज्ञा तुम लोगों के फर्ज से ज्यादा जरूरी है। चलो कमान, मुझे वहां तक छोड़ दो। सॉरी बेदी साहब, वादा करता हूं अपना काम करके आपके पास ही आऊंगा। रुक जाओ लखन, क्या कर रहे हो तुम? पीछा करो उसका। I said chase him!
ये क्या कह रहे हो तुम? इस तरह तो लखन और बर्बाद हो जाएगा। और राम कहां? अच्छा मैं आ रहा हूं।
क्या हुआ डैडी?
लखन पुलिस की हिरासत से भाग गया। स्टूपिड बॉय, बेवकूफ कहीं का। इधर राम परेशान, उधर लखन फरार। अब बताइए, पागलपन। कहता है कि पुलिस के फर्ज से ज्यादा जरूरी है अपनी मां की प्रतिज्ञा।
आओ आओ लखन भतीजे आओ। <laughs> हार्दिक स्वागत है, हार्दिक स्वागत है। आओ लखन भतीजे, सर जॉन तुम्हारा इंतजार कर रहे हैं। Welcome.
Welcome mister Lakhan to Haveli.
हवेली के चारों तरफ बारूद फैला दिया गया है।
हेलो माथुर साहब, आप दोनों घर जाओ।
बेहतर है,
चलो
चलो।
दिव्या जी, ये सब क्या हो रहा है? ये ये सब क्या है सर?
बेटा लखन, ये सब तुम्हारी ही शान में है। बंगला तुमने ले लिया, हवेली तुम्हें मिल जाएगी और तुम्हारे सपनों की रानी भी छमछम करती आ जाएगी यहाँ।
लेकिन अपना वादा तो याद है ना, सूरज निकलने से पहले तुम्हें हमारे ट्रकों को बॉर्डर पार करवाना है। तैयार हो ना बैटमैन?
हाँ सर, मैं तैयार हूँ।
जीवा, इन्हें इनकी वर्दी दे दो।
सर मैं वर्दी के बिना ही जाऊंगा क्योंकि वहां लोग मुझे पहचानते हैं।
वर्दी के बगैर तो खेल में मजा ही नहीं आएगा।
लेकिन सर मैं
वर्दी पहन लो लखन।
सर जॉन, अब मैं यह वर्दी नहीं पहन सकूंगा।
हमसे मत खेलो लखन, वर्दी पहन लो।
वर्दी पहन लो बेटा।
पहन लो वर्दी।
पहन लो बैटमैन, पहन लो।
मैंने कहा ना मैं वर्दी नहीं पहनूंगा।
पहन लो बच्चे।
मैंने कहा ना मैं वर्दी नहीं पहनूंगा।
लखन बेटे, पहन ले वर्दी, पहन ले वर्दी,
पहन ले बच्चे।
ओ, तो तू वर्दी नहीं पहनेगा? तू क्यों नहीं पहनेगा? तू नहीं पहनेगा? देखता हूं तू कैसे नहीं पहनेगा। वर्दी तो तेरा बाप भी पहनेगा। तू जरूर पहनेगा, तू जरूर पहनेगा।
लखन, इन्हें पता चल चुका है कि पुलिस तुम्हारे पीछे है और तुम किस इरादे से यहाँ आए हो? तुमने झूठ क्यों बोला लखन, क्यों बोला?
केसरिया, ये भी फेल हो गया।
तो पास कर देते हैं इसे।
पास करने से पहले इसे इसकी सपनों की रानी के दर्शन तो करवा दो केसरिया।
हाँ हाँ भाई, क्यों नहीं क्यों नहीं। चलो मिसेस सरजान नंबर फाइव।
अरे सर जॉन, मुबारक हो, पांचवी शादी आपको मुबारक हो। ये था हमारी तरफ से आपको एक खूबसूरत तोहफा।
बेशंबर हरामजादे, कमीने, मारो साले को, साले को,
मेरे भाई लखन ने अपराध जरूर किए हैं, लेकिन इस अपराध के पीछे किसी और की साजिश है। हाँ साजिश। आप लोगों ने पेड़ देखा है, लेकिन इसकी जड़ कहीं और है। इंस्पेक्टर राम।
मैं सर जॉन बोल रहा हूं। तुम्हारा भाई हमारे पास जिंदगी के लिए तड़प रहा है। हमने सोचा कि जो काम लखन पूरा ना कर सका उसे राम पूरा कर देगा।
हम्म।
तुम चाहो तो अपने भाई की जिंदगी बचा सकते हो। हमारे आदमी तुम्हें हर काम समझा देंगे। तुम अकेले आओगे चौकी नंबर सात पर। तुम यानी सिर्फ तुम।
मतलब ये कि सर जॉन की धमकियों से सहम कर हम काम करें? अरे ये तो सारे पुलिस डिपार्टमेंट का अपमान है।
ना, ऐसा कभी नहीं होगा।
तो आपका मतलब है कि हम लखन को वहीं छोड़ दे खत्म होने के लिए? आप लोग होश में तो हैं?
तो क्या करें बेटी, उनके सामने झुक जाएं?
हाँ पापा, राम को झुकना होगा, इसलिए कि मैं अच्छी तरह जानती हूँ कि लखन राम की जिंदगी है और राम लखन के बिना नहीं जी सकता।
रह लूंगा मैं उसके बिना, रह लूंगा। क्या हर बार मेरी परीक्षा लेगा वो? हर बार मुझे दुख देगा? जी लूंगा मैं उसके बिना।
Ram,
Lakhan, Lakhan, try Lakhan, try. Open your eyes Lakhan.
मेरा सुना नहीं, आप अपनी आंखों से ही देख लो।
Try Lakhan.
इश्क है, सिर्फ इश्क। लखन विविया से ही शादी करने वाला है।
काशीराम नौ घंटे हो गए राधा को लेकर गए हुए।
कौन लेकर गया?
अरे वही बिशंबर और देबू।
क्यों कर?
ये क्या कर कि किसी झंडे वाले बाबा को उसकी शादी की कुंडली दिखानी है, पर अब तक आए क्यों नहीं आप?
सेठ जी मनने तो लग गए, आपकी आंखों में मिर्ची डाल गए वो।
वो कैसे?
असलम जरा सेठ जी ने आके वो लखन का किस्सा तो सुना।
इससे पहले कि आज रात की महफिल में तुम कुछ नाटक करो, हम तुमसे आखिरी बार पूछना चाहते हैं, क्या तुम्हें हमसे शादी करने से इनकार है?
जी नहीं, मुझे मंजूर है, मगर मेरी एक शर्त है।
क्या?
शादी से पहले एक बार आपको मेरे सामने लखन को लाना होगा।
क्यों?
क्या तुम उसे छुड़वाओगी?
या मार डालोगी उसे?
इसका जवाब आपको वही मिलेगा।
खेल अच्छा रहेगा।
फिक्र ना करो सरजान, आज करोड़ों की कोकीन तो श्री राम ही निकालेंगे। तब तक आप राधा के साथ शादी के ढोल बजाइए।
मेरा लखन कहाँ है?
क्या कहा? शारदा बहन उन दोनों को लखन के पास ले गई है।
हाँ, अब वो सबको मार देगी।
नहीं बहन जी, नहीं मार सकेगी।
कैसे?
अगर आप हमारी सारी बातें माने तो।
तो
ओ।
देखो, मैंने तुम्हारा काम कर दिया केसरिया, अब अपने वादे के मुताबिक मुझे लखन का पता बताओ।
लखन? ठहरो भाई,
ये धोखा केसरिया,
ये मेरी बचपन की आदत है। Good man.
Kesariya, sir John.
हाँ सर जॉन, हम आ रहे हैं अभी।
अति समीप सावधान, अति सुलग्न सावधान।
My name is Deodhar, my name is Deodhar, दुश्मनों का दुश्मन मेरा नाम है देवधर। ए जी ओ जी लो जी सुनो जी, मैं हूँ मन मौजी, करता हूँ मैं जो वो तुम भी करो जी। वन टू का फोर, फोर टू का one. My name is Deodhar, my name is Deodhar, दुश्मनों का दुश्मन मेरा नाम है देवधर।
सेठ जी गोली चल गई।
बंद करो ये सब,
बंद करो बैंड बाजा, बंद करो जी बैंड बाजा।
परमेश्वरी, ये क्या बदतमीजी है?
मुसीबत, मुसीबत।
हा? कैसी मुसीबत?
आप अच्छे तो हैं।
देवधर, ये क्या नाटक है?
<laughs> काशीराम, जरा इन्हें बताना कि अगर हमने इनको नाटक बता दिया तो इनका क्या होगा जी?
पसीने छूट जाएंगे, धोती में कर देंगे आपकी तरिया।
काशीराम।
जय जय राम, मेरा मतलब है मत बताना, आपको मेरी कसम।
ना ना मुन्ना ना, मेरा खून खोल खोल के कह रहा है कि मैं इनको चेतावनी दे ही डालूं जी, दे ही डालूं।
अरे भैया, तू अपना खून खून खोलाना नहीं और किसी से कहना नहीं।
ए, इधर आओ, सबके सामने बताओ कि वो चेतावनी क्या है।
आप कौन?
आ, <clears throat> ये मेरे दोस्त हैं।
<laughs> माफ करना, माफी चाहता हूं जी, मन्ने तो कोई ये स्मगलर बदमाश लागे था। <laughs> सारी सारी भाई साहब, अगर तो आप इनके दोस्त हैं तो इनको समझाइए कि स्मगलरों से पंगा ना लें।
स्मगलर? कौन स्मगलर?
अजी वो है कोई हरामी कानिया सरजान। हाँ सरजान। और सेठ जी, संबंधी होने के नाते मैं आपको समझाने आया हूं कि आज जो सरजान के साथ आप खेल खेलने वाले हैं वो मत खेलिए, मत खेलिए, हम सब बर्बाद हो जाएंगे।
कौन सा खेल?
मैं बताता हूं जी आपको।
देवधर,
मुझे बताने दीजिए, सब कुछ बताने दीजिए, आपके दोस्त हैं कि नहीं? देखो जी, सरजॉन के साथ मेरी बेटी का झूठ मूठ का झूठ मूठ का ब्याह कर देंगे और उसके बाद सरजॉन का कत्ल।
देवधर,
अजी रुक जाइए, आप बताइए सरजॉन ने कोई चूड़ियां थोड़ा पहन रखी है? सरजॉन भी तो खड़ा हो जाएगा और फिर वो आपको पहले मारेगा क्योंकि आप उनके दोस्त हैं, और फिर उनको मारेगा क्योंकि वो आपके दोस्त हैं, और फिर मेरे को भी तो मारेगा।
देवधर!
अरे देवधर क्या, मैं आपको सरजॉन हरामजादे का खून करने नहीं दूंगा। हाँ
माँ, यही तो है सर जॉन।
सरजॉन एक नंबर का हरामी है, वो कुत्ता है, उल्लू का पट्टा है, कहानियां है।
सेठ जी, सेठ जी।
अरे सेठ जी सेठ जी क्या अपने रिश्तेदारों की जान बचाना हम सबका फर्ज है। मैं आपको सरजान का खून करने नहीं दूंगा जी। बस।
मेरा खून कौन कर रहा है? मेरा खून?
आपके खून की बात कोई नहीं कर रहा जी, मैं सरजॉन के खून की बात कर रहा हूं, उस हरामजादे कानिये की जिसकी एक पत्थर की आंख है।
तो फिर मैं ही वो सर जॉन हूं।
सेठ जी।
हम्म, खिलाड़ी कमजोर निकला।
अच्छी असली बात तो सुनो।
चुप रह, मूर्ख, जाहिल।
पंडित जी, शादी के मंत्र शुरू कीजिए।
वर को तिलक लगाइए। मंगलम भगवान विष्णु मंगलम ध्वजा।
अब मारी बारी है सरजान देवधर शास्त्री की
जय। वन टू का फोर, फोर टू का वन।
सेठ जी कमाल कर दिया आपने तो, बाय गॉड एकदम जेम्स बॉन्ड लग रहे हो आप तो।
काशी राम, तन्ने देवधर को पहचाना ही नहीं। अरे बड़े बड़े शेर जिससे जाएं डर, उस शेर का नाम है देवधर। ताली बजाओ।
सेठ जी ये डायलॉग बोलने का टाइम नहीं है, एक्शन करो एक्शन।
तो एक्शन नंबर एक,
लखन को हमारे सामने पेश किया जाए।
एक्शन नंबर दो,
राधा बेटी को हमारे साथ भेजा जाए।
एक्शन नंबर तीन मैं खुद बोलूंगा।
अब
सर जान, सारी स्टोरी यहां होती है खत्म और मारी स्टोरी होती है शुरू। शुरू।
देवधर, शेर का शिकार करना ना तो बनिए का धर्म है और ना ही कर्म। इधर देख
बापू,
अगर किसी ने जरा सी भी हरकत की तो राधा को भून के रख दिया जाएगा। देवधर, तूने चाल चली तो सही, लेकिन पूरी सफाई के साथ नहीं।
गुण ज्ञान निधान अमान अजम, नित राम निमामि विभुम विरजम, भुजदंड प्रचंड प्रताप वलम, खल वृंद निकंद महाकुशलम। <laughs>
विशंभर, देखो कौन खड़ा है तुम्हारे सामने। तुम्हारा काल जो ठीक निश्चित समय पर आ पहुंचा है। ये मां है उस राम की जिसके लखन जैसे भाई को तुमने उससे जुदा कर दिया। ये मां है उस लखन की जिसको तुमने भ्रष्टाचार के गंदे नाले में फेंक दिया। ये पत्नी है उस ठाकुर प्रताप सिंह की जिसके खून के धब्बे आज भी मेरी इस चुनरी में लगे हुए हैं। देख सकते हो ये धब्बे? पहचान सकते हो? नहीं तो देखो।
देवधर, राधा बेटी को ले जाइए। विशंभर, मेरा लखन कहाँ है?
ढूंढो बुढ़िया को और खत्म कर दो। भानु,
माथुर साहब, माथुर साहब।
आवाज नहीं, आवाज नहीं।
कौन?
बैटमैन।
माल लाए?
केसरिया बिलाती कभी फेल नहीं होता सरजान। बक्सा निकाल।
नहीं, बॉक्स वहीं रहने दो।
माँ जी आप यहीं रहिए, मैं लखन को देखकर आती हूँ।
पहले ये बताओ कि बत्तियां बुझाई किसने?
मैं अगर मैं बत्तियां नहीं बुझाता तो तुम सबकी बत्तियां गुल हो जानी थी बैड ब्रदर।
अरे जीजा जी बत्तियां जलवाओ ना यार।
आवाज नहीं, आवाज
नहीं, नहीं, इस अंधेरे में ही नागिन का सर कुचल डालो।
गीता! राम! राम!
ओए तू यहाँ?
शैतान जहां जहां राम वहां वहां।
राम, विशंभर।
लखन!
ये रही माँ जी की चुनरी।
चुनरी?
हाँ, जिसके खून का रंग आज इस हवेली के चारों तरफ फैल रहा है। ये लो लखन, आज तुम्हें लड़ना है लखन, लेकिन याद रहे, लखन बनकर नहीं, इंस्पेक्टर लखन प्रताप सिंह बनकर। ये रहा तुम्हारी हवेली का वो कागज। तुम्हारी विजय में ही हमारी विजय है लखन।
लेकिन इस खेल में विजय हमारी होगी बिबिया।
I love you Lakhan.
Lakhan Pratap Singh, मौत खड़ी है तेरे पीछे।
वर्दी पहनाने का बहुत शौक है ना तुम्हें? पहनाओ वर्दी, पहनाओ, पहनाओ वर्दी, पहनाओ वर्दी।
What?
माजी,
तुम माजी को लेकर बाहर जाओ।
चलिए आइए।
जाइए।
सेठ जी आगे तो अंधेरा ही अंधेरा है।
लेकिन राधा बेटी किधर गई?
राधा शिवा के साथ गई है।
Yes, India is great.
Shiva, Radha को बाहर ले जाओ।
नीचे की सुरंग में जाकर बारूद वाला स्विच ऑन कर दो, quick.
Okay sir.
Lakhan, officer, officer, Lakhan का कुछ पता चला?
आपका लखन जिंदा है भैया।
लखन
भैया,
ये जख्म?
हाँ, ये मेरे कर्मों की सजा है।
ये, ये वर्दी?
हाँ भैया, अब मैं यही चाहता हूं कि अगर मेरी लाश भी मेरे भैया को मिले तो एक सच्चे इंस्पेक्टर लखन प्रताप सिंह की मिले, उस बेईमान लखन की नहीं जिसकी वजह से सबका सर हमेशा झुका रहता था।
लखन।
देख कहां ले आई तेरी हरकतें हम सबको। ये थे तेरे इरादे, ये थे तेरे इरादे, ये थे तेरे सपने। हाँ, दुनिया बदलने चला था ना तू।
I am sorry भैया।
सॉरी क्या बच्चे, सॉरी बोलता है तू? हाँ? लखन तू ऊपर जा, मैं नीचे जाता हूं।
देवू, बेटे देवू, ये हवेली बारूद से उड़ा दो। हेलो लखन, बेटा लखन, देखो मैं तुम्हारा चाचा हूं। चाचा लखन।
चाचा बिशंबर, यही है वो कमरा ना जहां से तुमने मेरी मां को धक्के देकर निकाला था। चल चल, तेरी बारी है। भैया यही है वो राक्षस जिसने हमारे पिता की हत्या की थी।
चलो। अरे केसरिया बाबू।
सर जी, सर जी हमें भी ले चलिए।
पहले हम लोगों को फेल कर दिया, अभी केसरिया बाबू। भैया मैं इन्हें लेकर आता हूं।
अपने आप को पुलिस के हवाले कर दे।
Hello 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 headquarters, hello
Ram,
आओ राम, बचा सकते हो तो बचा लो इसे। चलो भानु।
छोड़ दो।
नो फायरिंग, नो फायरिंग, जाने दो उसे, जाने दो उसे।
सर, हवेली से मैसेज आया, गीता को किसी ने किडनैप कर लिया है।
क्या?
चल
माजी,
भानु, ले आओ शारदा को और बांध दो इसी रेलवे लाइन पर जहां हमने प्रताप के टुकड़े टुकड़े किए थे। चल
नागिन, हमको काटने चली थी तू, हैं?
चल हरामखोर, चल। राम, अगर तुमने मुझ पर गोली चलाई तो याद रखना मेरे साथ साथ तुम्हें इन दोनों की लाशें भी मिलेंगी। तुम वहीं खड़ी रहो।
रुक जाओ विशंबर, रुक जाओ, अपने आप को कानून के हवाले कर दो।
ॐ स्वस्ति न इन्द्रो वृद्धश्रवाः, स्वस्ति नः पूषा विश्ववेदाः, स्वस्ति नस्तार्क्ष्यो अरिष्टनेमिः, स्वस्ति नो बृहस्पतिः।
आपने ठीक कहा था भैया, हजारों साल से लिखी रामायण की बातें और उनके आदर्शों को हम लोग ना कभी बदल सके हैं, ना कभी बदल सकेंगे। जानते हो आज मुझे कैसा लग रहा है? मुझे ऐसा लग रहा है जैसे कि आज मेरे लखन का नया जन्म हुआ है। भैया।